Hello student, welcome to back my YouTube channel DK life study में आपका स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड, आज हम लोग 12th class का देख सकते हैं फ्रेंड history का क्वेश्चन लेकर आए हैं जो आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देख सकते हैं साढ़े चार सौ objective लेकर आए हैं फ्रेंड एक ही वीडियो में, और साढ़े चार सौ objective एक और वीडियो अपलोड कर दिया गया है। अगर आप नहीं देखे हैं फ्रेंड तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, बिल्कुल बिहार विद्यालय परीक्षा समिति का यहाँ पे क्वेश्चन से फाइनल रिवीजन करवाया जा रहा है। तो चलिए वीडियो को लाइक शेयर कर दे फ्रेंड, चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि देख सकते हैं पल पल की अपडेट यहाँ से मिलती रहेगी। तो चलिए देख सकते हैं फ्रेंड history का साढ़े चार सौ objective लेकर आए हैं। बिल्कुल यहाँ पे बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा तैयार किया गया एक क्वेश्चन है फ्रेंड, और क्वेश्चन ही आपको साढ़े चार सौ है, इसी में से आपको सौ में सौ आने वाला है, आप लोग लिख लीजिए। और साथ ही देख सकते हैं फ्रेंड आपको इसी वीडियो में आपको देख सकते हैं वहाँ पे टेस्ट भी लिया जाएगा। तो चलिए वीडियो को लास्ट तक बने रहे फ्रेंड। देख सकते हैं सौ objective लेकर आए हैं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति से, जो क्वेश्चन आने वाला है उसका आपको टेस्ट सीरीज भी इसी वीडियो में करवाने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले आपको फाइनल रिवीजन दे देते हैं, उसके बाद आपको सौ objective टेस्ट के तौर पर दिया जाएगा। तो चलिए देख सकते हैं सेट नंबर ए है। तो चलिए पहला नंबर प्रश्न को देखते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पे पहला नंबर जो क्वेश्चन है <clears throat> देख सकते हैं पहला नंबर क्वेश्चन है। तो पहला नंबर क्वेश्चन है कि मोहनजोदड़ो किस भाषा का शब्द है। तो देख सकते हैं कि मोहनजोदड़ो है जो सिंधी भाषा का शब्द है। किस भाषा का? सिंधी भाषा का शब्द है। चलिए यहाँ पे दूसरा नंबर क्वेश्चन है, राय बहादुर दयाराम साहनी ने कहाँ उत्खनन करवाया था? देख सकते हैं कि राय बहादुर दयाराम साहनी ने कहाँ उत्खनन करवाया था? तो यह हड़प्पा में उत्खनन करवाया था। कहाँ? हड़प्पा में, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? तो देख सकते हैं हड़प्पा सभ्यता है जो कांस्य युग की सभ्यता है, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। हड़प्पा सभ्यता है जो कांस्य युग की सभ्यता है। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि देख सकते हैं सिंधु घाटी के निवासी को किस धातु का ज्ञान नहीं था? तो देख सकते हैं सिंधु घाटी के जो निवासी थे उसको लोहा धातु का ज्ञान नहीं था। किस धातु का? लोहा धातु का ज्ञान नहीं था। तो चलिए यहाँ पे देख सकते हैं छह नंबर प्रश्न है कि हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन था? तो हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर है मोहनजोदड़ो है। कौन सा नगर है? मोहनजोदड़ो है। चलिए यहाँ पे छह नंबर प्रश्न है कि मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे स्थित है? देख सकते हैं मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे स्थित है? तो मोहनजोदड़ो है जो सिंधु नदी के किनारे स्थित है। किस नदी के किनारे? सिंधु नदी के किनारे स्थित है।
चलिए यहाँ पे सात नंबर प्रश्न है, हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? देख सकते हैं हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? तो हड़प्पा है जो रावी नदी के किनारे स्थित है। किस नदी के किनारे? रावी नदी के किनारे स्थित है। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि अशोक के किस शिलालेख में कलिंग विजय का पता चलता है? अशोक के किस शिलालेख में कलिंग विजय का पता चलता है? तो यह हो जाएगा तेरहवें शिलालेख में। कौन सा शिलालेख में? तेरहवें शिलालेख में, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि समुद्रगुप्त का वर्णन किस अभिलेख में है? तो समुद्रगुप्त का वर्णन है जो प्रयाग प्रशस्ति में है। किसमें? प्रयाग प्रशस्ति में, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं दस नंबर क्वेश्चन है, इंडिका की रचना किसने की थी? तो देख सकते हैं इंडिका की रचना की थी मेगास्थनीज ने। किसने? मेगास्थनीज ने किया था। चलिए देख सकते हैं ग्यारह नंबर प्रश्न है कि बिंदुसार किसका पुत्र था? तो देख सकते हैं बिंदुसार था जो चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र था। किसका? चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र था, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने किस वंश को पराजित कर गद्दी हासिल, देख सकते हैं गद्दी हासिल की थी। तो देख सकते हैं चंद्रगुप्त मौर्य ने किस वंश को पराजित किया था? तो यह नंद वंश का पराजित किया था, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए यहाँ पे तेरह नंबर प्रश्न है कि अंकुर नगर निकाय किस धर्म ग्रंथ से है? तो अंकुर नगर निकाय है जो जैन धर्म से है। किस धर्म से है? जैन धर्म ग्रंथ से है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि मगध की राजधानी कहाँ थी? तो देख सकते हैं मगध की राजधानी राजगृह थी। कहाँ? मगध की राजधानी थी जो राजगृह, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए पंद्रह नंबर प्रश्न है, नालंदा महावीर किसने बनवाया था? देख सकते हैं नालंदा का जो महावीर महाविहार, सॉरी देख सकते हैं महाविहार, नालंदा का महावीर महाविहार किसने बनवाया था? तो नालंदा का जो स्थापना किया था कुमार गुप्त ने किया था। किसने? कुमार गुप्त ने, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? तो अर्थशास्त्र का जो लेखक है वह कौटिल्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अर्थशास्त्र का लेखक कौटिल्य हो जाएगा। चलिए सत्रह नंबर प्रश्न है कि महाभारत की रचना किस भाषा में हुई? तो देख सकते हैं महाभारत की रचना हुई थी संस्कृत भाषा में। कौन सा भाषा में हुआ था? संस्कृत भाषा में हुआ था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि सल लेखन किस धर्म का मृत्यु विद्यमान है? तो सल लेखन है जो शैव धर्म का मृत्यु विद्वान है। कौन सा धर्म का? शैव धर्म का। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि अशोक द्वारा बनवाए गए स्तूपों की संख्या कितनी थी? तो देख सकते हैं अशोक के द्वारा जो बनाया गया स्तूपों की संख्या यहाँ पे चौरासी हजार थी। कितना? चौरासी हजार, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि बुद्ध का बचपन का क्या नाम था? देख सकते हैं बुद्ध का बचपन का क्या नाम था? तो देख सकते हैं बुद्ध का बचपन का नाम सिद्धार्थ था। क्या नाम था? सिद्धार्थ था। चलिए यहाँ पे इक्कीस नंबर प्रश्न है कि प्रथम बौद्ध संगति किस शासन के काल में हुई थी? प्रथम बौद्ध संगति किसके शासनकाल में हुआ था? तो यह हो जाएगा, देख सकते हैं कनिष्क के शासनकाल में। किसके शासनकाल में? कनिष्क के शासनकाल में हुआ था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, हीनयान और महायान किस धर्म से हैं? तो देख सकते हैं हीनयान और महायान बौद्ध धर्म से हैं। किस धर्म से हैं? बौद्ध धर्म से हैं। चलिए देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो महावीर का जन्म हुआ था, देख सकते हैं महावीर का जन्म हुआ था कुंडलवन। देख सकते हैं कुंडलवन वैशाली में हुआ था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि त्रिपिटक संबंध है, तो त्रिपिटक किससे संबंध है? तो देख सकते हैं त्रिपिटक है जो बौद्ध धर्म से संबंधित है। किससे? बौद्ध धर्म से संबंधित है, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि अकबर का शासनकाल क्या था? तो देख सकते हैं अकबर का शासनकाल था 1556 से 1605। अकबर का शासनकाल था 1556 से 1605 था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि देख सकते हैं कि दस्तूर क्या था? तो दस्तूर एक सौंदर्य कर था। क्या था? दस्तूर एक सौंदर्य कर था, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि संसब किस धातु से बना सिक्का था? तो देख सकते हैं संसब किस धातु से बना सिक्का था? तो यह था तांबा धातु से। कौन सा धातु से? तांबा धातु से बना सिक्का था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि भारत में तंबाकू का पौधा कौन लाया था? तो देख सकते हैं भारत में तंबाकू का पौधा लाया था पुर्तगालियों ने। किसने? पुर्तगालियों ने लाया था, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि कुतुब मीनार का निर्माण किसने आरंभ किया? तो कुतुब मीनार का निर्माण आरंभ किया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने। किसने? कुतुबुद्दीन ऐबक ने, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि तुर्क ए जहांगीरी की रचना किसने किया था? तो तुर्क ए जहांगीरी की रचना किया था गुलबदन बेगम ने। किसने? गुलबदन बेगम ने किया था तुर्क ए जहांगीरी। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि ताजमहल का निर्माण किसने करवाया था? देख सकते हैं ताजमहल का निर्माण किसने करवाया था? तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी शाहजहां ने करवाया था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि मुगल दरबार में अभिवादन के कौन सा तरीके थे? मुगल दरबार में अभिवादन के कौन से तरीके थे? तो कौन देख सकते हैं कोनिस, सिजदा, पायबोस, इनमें से सभी था जो मुगल दरबार में अभिवादन का तरीका था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, सिख के दसवें गुरु कौन थे? देख सकते हैं सिख धर्म के दसवें गुरु कौन थे?
तो सिख धर्म के दसवें गुरु थे, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, गुरु गोविंद सिंह थे। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? तो खालसा पंथ जो पंथ की स्थापना की थी गुरु गोविंद सिंह ने। खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? गुरु गोविंद सिंह ने किया था। चलिए यहाँ पे पैंतीस नंबर प्रश्न है, जामा मस्जिद कहाँ है? तो देख सकते हैं जामा मस्जिद है जो दिल्ली में स्थित है। कहाँ है? जामा मस्जिद दिल्ली में स्थित है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि जहांगीर का शासनकाल कब से कब तक है? तो जहांगीर का शासनकाल है 1605 से 1627 ईस्वी तक। देख सकते हैं जहांगीर का शासनकाल 1605 से 1627 ईस्वी तक है। चलिए यहाँ पे सैंतीस नंबर प्रश्न है कि घाघरा का युद्ध में बाबर ने किसे पराजित किया? तो घाघरा का युद्ध बाबर ने किसे पराजित किया था? तो राणा सांगा को पराजित किया था। किसको? राणा सांगा को पराजित किया था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया था? तो देख सकते हैं हल्दी घाटी का युद्ध लड़ा गया था 1576 में। कब लड़ा गया था? 1576 में लड़ा गया था। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं उनचालीस नंबर प्रश्न है कि तानसेन किसके दरबार में पर्याप्त गायक थे? तानसेन किसके दरबार के पर्याप्त गायक थे? तो यह अकबर हो जाएगा, अकबर के दरबार के पर्याप्त गायक थे तानसेन। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि तालीकोटा का युद्ध कब हुआ था? तो तालीकोटा का युद्ध हुआ था 1565 में। कब हुआ था? तालीकोटा का युद्ध हुआ था 1565, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी? तो देख सकते हैं विजयनगर साम्राज्य की स्थापना 1336 में हुआ था। कब हुआ था? 1336 में हुआ था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि तेनालीराम का संबंध किस साम्राज्य से है? देख सकते हैं तेनालीराम का संबंध किस साम्राज्य से है? तो तेनालीराम का संबंध है जो विजयनगर साम्राज्य से है। किस साम्राज्य से? विजयनगर साम्राज्य से, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि अमुक्त मल्याद मल्याद, देख सकते हैं अमुक्त मल्याद किसने लिखा? तो अमुक्त मल्याद लिखा था कृष्णदेव राय ने। किसने? अमुक्त मल्याद लिखा था कृष्णदेव राय ने। तो चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे नेक्स्ट नंबर जो क्वेश्चन है कि देख सकते हैं गोरपुरम से आप क्या समझते हैं? तो गोरपुरम है जो मंदिर के प्रवेश द्वार है। क्या है? गोरपुरम है जो मंदिर के प्रवेश द्वार है। चलिए यहाँ पे 45 नंबर प्रश्न है कि विजयनगर की यात्रा करने वाला पहला विदेशी यात्री कौन था? तो विजयनगर की यात्रा करने वाला जो पहला विदेशी यात्री था वह निकोलो कॉन्टी था। कौन था? निकोलो कॉन्टी था, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि अफनासी निकितन किस देश का यात्री था? देख सकते हैं अफनासी निकितन किस देश के यात्री था? तो यह देख सकते हैं इटली के था। कहाँ के? इटली के था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि तुल्लू वंश का संस्थापक कौन थे? तो तुल्लू वंश का संस्थापक था सदाशिव। कौन था? सदाशिव, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि हम्पी को यूनेस्को ने कब पुरा देख सकते हैं पुरातत्व स्थल घोषित किया? तो हम्पी को यूनेस्को ने पुरातत्व स्थल घोषित किया था 1986 में। कब किया था? 1986 में किया था, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि बी प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ स्थित है? देख सकते हैं कि प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ स्थित है? तो यह हो जाएगा हम्पी में। प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर हम्पी में स्थित है, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि कबीर किसके शिष्य थे? देख सकते हैं कबीर किसके शिष्य थे? तो कबीर किसके शिष्य थे? देख सकते हैं ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा रामानंद के। कबीर थे जो रामानंद के शिष्य थे। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि चैतन्य महाप्रभु किसके उपासक थे? तो चैतन्य महाप्रभु थे जो विष्णु के उपासक थे। किसके? विष्णु के उपासक थे, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन में कि शेख सलीम चिश्ती का दरगाह कहाँ स्थित है? तो देख सकते हैं शेख सलीम चिश्ती का दरगाह है जो आगरा में है। कहाँ है? आगरा में, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि खालसा पंथ की स्थापना कब हुई थी? तो खालसा पंथ की स्थापना 1999 में हुआ था। कब हुआ था? 1999 में हुआ था, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि कबीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो कबीर का जन्म 1545 में हुआ था। देख सकते हैं कबीर का जन्म हुआ था 1545 वाराणसी में हुआ था। कहाँ हुआ था? वाराणसी में हुआ था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पे 55 नंबर प्रश्न देखेंगे कि किताब उल रहेला में किनकी यात्रा वृत्तांत है? तो देख सकते हैं किताब उल रहेला में अलबरूनी का यात्रा वृत्तांत है। किसका? अलबरूनी का यात्रा, सॉरी देख सकते हैं किताब उल रहेला है, यहाँ पे मिस्टेक हो गया फ्रेंड। किताब उल रहेला, किताब उल हिंद है जो अलबरूनी का रचना है, और यहाँ पे किताब उल रहेला है जो इब्न बतूता की रचना है। किसका? इब्न बतूता का, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि इब्न बतूता किस शासक के शासनकाल में भारत आया था? इब्न बतूता था जो किस शासक के शासनकाल में भारत आया था? तो यह आया था मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में। किसके शासनकाल में? मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में आया था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि फहियान किस देश का यात्री था? देख सकते हैं फहियान किस देश का यात्री था? तो फहियान था चीनी यात्री था। कौन सा यात्री था? चीनी यात्री था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है <clears throat> कि सिद्धू कान्हू किस विद्रोह के नेता थे? सिद्धू एवं कान्हू किस विद्रोह के नेता थे? तो यह संस्थाल विद्रोह के नेता थे। किसके? संस्थाल विद्रोह का नेता थे, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि पलासी का युद्ध कब हुआ था? तो देख सकते हैं पलासी का युद्ध हुआ था सत्रह सौ सत्तावन में। कब हुआ था? सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था पलासी का युद्ध, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं साठ नंबर प्रश्न है, अस्थाई बंदोबस्त जुड़ा हुआ था। तो अस्थाई बंदोबस्त किससे जुड़ा हुआ था? यह हो जाएगा लॉर्ड कॉर्नवालिस से, यानी ऑप्शन नंबर सी कॉर्नवालिस। अस्थाई बंदोबस्त जुड़ा हुआ था कॉर्नवालिस से। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, व्यापगत हरफ की नीति किसकी थी? तो व्यापगत हरफ की नीति थी जो लॉर्ड डलहौजी का था। हरफ की नीति किनकी थी? लॉर्ड डलहौजी का था, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि भारत आने वाला प्रथम यूरोपियन कौन थे? तो भारत आने वाला प्रथम यूरोपियन थे जो पुर्तगाल थे। कौन थे? पुर्तगाल थे, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि देख सकते हैं तथ्य टोप को फांसी की सजा कब दी गई थी? तो तथ्य टोप को देख सकते हैं टोपे को फांसी की सजा अठारह सौ सत्तावन को दी गई थी। कब दी गई थी? अठारह सौ सत्तावन को दी गई थी। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि सहायक संधि किसने लागू की थी? देख सकते हैं सहायक संधि किसने लागू किया था? तो यह लागू किया था लॉर्ड वेल्जली ने। किसने? लॉर्ड वेल्जली ने सहायक संधि लागू किया था, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि सती प्रथा किस गवर्नर जनरल के द्वारा प्रतिबंध लगाया गया था? देख सकते हैं सती प्रथा को किस गवर्नर जनरल के द्वारा प्रतिबंध लगाया गया था? तो यह हो जाएगा लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा। किसके द्वारा? लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि भारत में सॉरी डाक अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ था? तो देख सकते हैं डाक अधिनियम हुआ था अठारह सौ चौवन में। डाक अधिनियम पारित हुआ था अठारह सौ चौवन में हुआ था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि पटना में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नेतृत्व किसने किया था? देख सकते हैं पटना में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? तो यह हो जाएगा पीर अली। क्या हो जाएगा? पीर अली हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से किस महिला ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भाग लिया था? तो देख सकते हैं किसने, देख सकते हैं किसने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भाग लिया था? तो यह लिया था बेगम हजरत महल ने। किसने? बेगम हजरत महल ने, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए उनहत्तर नंबर प्रश्न देखेंगे कि रानी लक्ष्मीबाई को और किस नाम से पुकारा जाता है? तो रानी लक्ष्मीबाई को मर्निका, छबीली, मनु, इनमें से सभी नामों से पुकारा जाता है, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि झोकन बाग हत्याकांड 8 जून अठारह सौ सत्तावन को कहाँ हुआ था? तो झोकन बाग हत्याकांड 8 जून अठारह सौ सत्तावन को हुआ था कहाँ? तो यह हुआ था झांसी में। कहाँ हुआ था? झांसी में हुआ था, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है? तो गेटवे ऑफ इंडिया है जो देख सकते हैं यहाँ पे बम्बई में स्थित है। गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ है? तो गेटवे ऑफ इंडिया बम्बई में स्थित है, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि कलकत्ता में अंग्रेज की किलेबंदी बस्ती का क्या नाम था? तो देख सकते हैं कलकत्ता में अंग्रेज के जो किलेबंदी बस्ती का नाम था फोर्ट विलियम। क्या नाम था? फोर्ट विलियम नाम था, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि पुर्तगालियों ने गोवा पर कब अधिकार किया था? तो पुर्तगालियों ने गोवा पर अधिकार 1510 में किया था। कब किया था? 1510 में किया था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि सात द्वीपों का नगर किसे कहा जाता है? तो देख सकते हैं सात द्वीपों का नगर कहा जाता है कोलकाता को। किसको? कोलकाता को सात द्वीपों का नगर कहा जाता है। चलिए 75 नंबर क्वेश्चन है कि वास्को डी गामा भारत कब आया था? तो देख सकते हैं वास्को डी गामा भारत आया था 17 मई चौदह सौ अंठानवे को। कब आया था? 17 मई चौदह सौ अंठानवे को वास्को डी गामा भारत आया था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ था? तो महात्मा गांधी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को हुआ था। कब हुआ था? 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को महात्मा गांधी का जन्म हुआ था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, महात्मा गांधी का पहला किसान आंदोलन कहाँ शुरू किया गया था? देख सकते हैं महात्मा गांधी का पहला किसान आंदोलन कहाँ शुरू किया गया था? तो यह किया गया था चंपारण में, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। देख सकते हैं पहला जन आंदोलन चंपारण आंदोलन जो 1917 में किया था महात्मा गांधी। कब किए थे? 1917 में चंपारण में। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन कब हुआ था? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन हुआ था 1930 में हुआ था। सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 में हुआ था, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था? देख सकते हैं चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था? तो चंपारण सत्याग्रह 1917 में हुआ था। कब हुआ था? 1917 में हुआ था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि भारत छोड़ो आंदोलन किस वर्ष हुआ था? तो देख सकते हैं भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था 1942 में हुआ था। कब हुआ था? भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में हुआ था। चलिए यहाँ पे इक्यासी नंबर प्रश्न है कि महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत वापस कब आए थे? देख सकते हैं कि महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत वापस कब आए थे? तो यह आए थे 1915 में, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए बेरासी नंबर प्रश्न है कि करो या मरो का नारा किसने दिया? तो देख सकते हैं करो या मरो का नारा दिया था महात्मा गांधी ने। किसने? महात्मा गांधी ने, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि 1942 में कौन सा आंदोलन हुआ था? तो देख सकते हैं 1942 में हुआ था, वह ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था। 1942 में कौन सा आंदोलन हुआ था? भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि नमक कानून किसने तोड़ा? देख सकते हैं नमक कानून किसने तोड़ा था? तो नमक कानून को तोड़ा था महात्मा गांधी ने। किसने? महात्मा गांधी ने तोड़ा था, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि सर की उपाधि किसने वापस की थी? देख सकते हैं सर की उपाधि किसने वापस की थी? तो सर की उपाधि वापस की थी रविंद्रनाथ टैगोर ने। किसने? रविंद्रनाथ टैगोर ने वापस किया था। चलिए यहाँ पे छियासी नंबर प्रश्न है कि गांधी जी किसे अपना राजनीतिक गुरु मानते थे? तो देख सकते हैं गांधी जी अपना राजनीतिक गुरु मानते थे गोपाल कृष्ण गोखले को। किसको? गोपाल कृष्ण गोखले को मानते थे, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि टू नेशनल थ्योरी किसने प्रतिपादित की? टू नेशनल थ्योरी किसने प्रतिपादित की थी? तो यह प्रतिपादित की थी, देख सकते हैं मोतीलाल नेहरू ने। किसने? मोतीलाल नेहरू ने, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि कृषि में तिनकठिया पद्धति कहाँ थी? तो देख सकते हैं कृषि में तिनकठिया जो पद्धति थी वह चंपारण में थी। कहाँ थी? देख सकते हैं चंपारण में नील की खेती के लिए तिनकठिया जो पद्धति थी वह लागू किया गया था। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि पूर्ण स्वराज की प्रस्तावना कांग्रेस के किस वार्षिक अधिवेशन में पारित किया गया था? देख सकते हैं पूर्ण स्वराज की जो प्रस्तावना कांग्रेस के किस अधिवेशन में पारित हुआ था? तो यह हुआ था लाहौर उन्नीस सौ उनतीस में। कब हुआ था? लाहौर उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि क्रिप्स मिशन भारत कब आया था? तो देख सकते हैं क्रिप्स मिशन भारत आया था, क्रिप्स मिशन भारत आया था, देख सकते हैं, देख सकते हैं 22 मार्च 1942 को क्रिप्स मिशन भारत आया था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि भारत को स्वतंत्रता देने की घोषणा किस ब्रिटिश प्रधानमंत्री ने किया था? देख सकते हैं तो भारत को स्वतंत्रता देने की जो घोषणा की थी वह एटली ने किया था। किसने? एटली ने किया था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि पाकिस्तान अपना प्रथम स्वाधीनता दिवस कब मनाया था? तो पाकिस्तान अपना प्रथम स्वाधीनता दिवस 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को मनाया था। कब मनाया था? 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को मनाया था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि सुभाष चंद्र बोस ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कब बने? तो सुभाष चंद्र बोस ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे उन्नीस सौ उनचालीस त्रिपुरी अधिवेशन में। किसमें? त्रिपुरी अधिवेशन में। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि देख सकते हैं मुस्लिम लीग मुक्ति दिवस कब मनाया? तो मुस्लिम लीग मुक्ति दिवस मनाया था 22 दिसंबर 1936 को। 22 दिसंबर 1936 को मुक्ति दिवस मनाया था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि भारत का विभाजक ब्रिटिश शासन की किस योजना का परिमाण है? तो भारत का विभाजक ब्रिटिश शासन की किस योजना का परिमाण है? तो यह माउंटबेटन योजना का। किस योजना का? माउंटबेटन योजना का परिमाण है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल, देख सकते हैं भारतीय पूछा है फ्रेंड, तो भारतीय पूछेगा तो सी चक्रवर्ती राजगोपालचारी। कौन हो जाएगा? सी चक्रवर्ती राजगोपालचारी, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए संतानवे नंबर प्रश्न है कि 6 अगस्त 1946 को मुस्लिम लीग ने मनाया था। तो देख सकते हैं 6 अगस्त 1946 को मुस्लिम लीग ने यहाँ पे मनाया था। तो यह मनाया था, क्या मनाया था? तो यह मनाया था मुस्लिम लीग ने मनाया था। तो यह मुक्ति दिवस मनाया था। देख सकते हैं मुक्ति दिवस मनाया था। यहाँ पे मिस्टेक हो गया फ्रेंड, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे मिस्टेक हो गया है। देख सकते हैं 6 अगस्त 1946 को मुस्लिम लीग ने क्या मनाया था? तो मनाया था स्वतंत्रता दिवस। क्या मनाया था? देख सकते हैं 6 अगस्त 1946 को मुस्लिम लीग ने क्या मनाया था? तो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा मुक्ति दिवस। क्या मनाया था? देख सकते हैं फ्रेंड, ये कंफ्यूजन में है, थोड़ा सा आप लोग कमेंट करिएगा। देख सकते हैं कि 6 अगस्त 1946 को हमारे अनुसार आपको बता देते हैं फ्रेंड मुक्ति दिवस हम मार दिए हैं, आप लोग कमेंट करिए फटाफट। तो चलिए I hope देख सकते हैं इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन आ रहा है। तो चलिए देख सकते हैं यहाँ पे संतानवे नंबर प्रश्न है कि स्वतंत्र भारत के पहला राष्ट्रपति कौन थे? तो पहले राष्ट्रपति थे, देख सकते हैं पहला राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया था। किसको? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए निन्यानवे नंबर प्रश्न है कि भारत के संविधान के जनक किसे कहा जाता है? तो देख सकते हैं भारत के संविधान का जनक कहा जाता है डॉक्टर बी आर अंबेडकर को। किसको? डॉक्टर बी आर अंबेडकर को, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए सौ नंबर प्रश्न है कि भारत के राष्ट्रगान के रचनाकार कौन है? राष्ट्रगान कह रहा है यहाँ पे, राष्ट्रगान के रचनाकार कौन है? तो देख सकते हैं, तो देख सकते हैं राष्ट्रगान के रचनाकार हैं, ऑप्शन बी हो जाएगा बंकिम चंद्र चटर्जी हैं, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न देखते हैं।
तो चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखते हैं। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि चार्ल्स मैसन, देख सकते हैं चार्ल्स मैसन ने 1826 में सर्वप्रथम किस टीले का उल्लेख किया था? तो देख सकते हैं चार्ल्स मैसन ने जो 1826 में सर्वप्रथम हड़प्पा के टीले का उल्लेख किया था, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, हड़प्पा के टीले का उल्लेख किया था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता में पर्याप्त अवतल, देख सकते हैं अवतल चक्की पर किस पुराविद ने प्रकाश डाला था? तो हड़प्पा सभ्यता में जो प्राप्त अवतल चक्की पर किसने पुराविद प्रकाश डाला था? तो देख सकते हैं दो का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, देख सकते हैं अनेस्ट मैके ने, अनेस्ट मैके ने, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, राय बहादुर दयाराम साहनी ने कहाँ उत्खनन करवाया था? तो देख सकते हैं राय बहादुर दयाराम साहनी ने हड़प्पा का उत्खनन करवाया था। कहाँ? हड़प्पा का उत्खनन करवाया था, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि सिंधु सभ्यता में गोदीबाड़ा कहाँ से मिला है? देख सकते हैं सिंधु सभ्यता में गोदीबाड़ा कहाँ से मिला है? तो यह मिला है लोथल से। कहाँ से मिला है? लोथल से, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि लोथल कहाँ स्थित है? देख सकते हैं लोथल कहाँ स्थित है? तो देख सकते हैं लोथल है जो गुजरात में स्थित है, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, लोथल है जो गुजरात में स्थित है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता में सिंधु नदी के किनारे कौन स्थित है? देख सकते हैं हड़प्पा सभ्यता में सिंधु नदी के किनारे कौन स्थित है? तो हड़प्पा सभ्यता में सिंधु नदी के किनारे मोहनजोदड़ो स्थित है। कौन ही है? मोहनजोदड़ो स्थित है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, भारतीय पुरातत्व का पिता किसे कहा जाता है? देख सकते हैं भारतीय पुरातत्व का पिता किसे कहा जाता है? तो यह किंघम को कहा जाता है। किसको? किंघम को, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता का काल में रावी नदी के किनारे कौन स्थित था? तो हड़प्पा सभ्यता के काल में रावी नदी के किनारे कौन स्थित था? तो यह था हड़प्पा था। कौन था? हड़प्पा, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल स्नानागार का अवशेष कहाँ मिले? सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल स्नानागार का अवशेष मिला था मोहनजोदड़ो में। कहाँ मिला था? मोहनजोदड़ो में मिला था, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना कब हुआ था? तो देख सकते हैं कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना सत्रह सौ चौरासी में हुआ था। कब हुआ था? सत्रह सौ चौरासी में हुआ था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि फूट डालकर विजय प्राप्त करने का कार्य सर्वप्रथम किस राजा ने किया था? तो फूट डालकर विजय प्राप्त करने के लिए सर्वप्रथम अजातशत्रु ने किया था। किसने? अजातशत्रु ने, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, कि सर्वप्रथम हुनरों को परास्त करने के क्षय किस शासक को जाता है? तो हुनरों को सर्वप्रथम परास्त किया था किसने? तो यह किया था स्कंदगुप्त ने। किसने? स्कंदगुप्त ने, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि किस शिलालेख से अशोक द्वारा कलिंग विजय का पता चलता है? किस शिलालेख से कलिंग, देख सकते हैं किस शिलालेख से अशोक द्वारा कलिंग विजय का पता चलता है? तो यह हो जाएगा तेरहवें शिलालेख। किस शिलालेख से? तेरहवें शिलालेख हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कौटिल्य द्वारा लिखित ग्रंथ का नाम क्या है? तो देख सकते हैं कौटिल्य के द्वारा जो लिखा गया ग्रंथ है वह अर्थशास्त्र है। कौन है? कौटिल्य के द्वारा लिखा गया ग्रंथ अर्थशास्त्र है, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से मेगास्थनीज द्वारा लिखी पुस्तक कौन सी है? निम्नलिखित में से कौन सी मेगास्थनीज के द्वारा लिखा गया पुस्तक है? यह हो गया ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। इंडिका है जो मेगास्थनीज के द्वारा लिखा गया था। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि अभिज्ञान, देख सकते हैं शकुंतलम के लेखक कौन है? अभिज्ञान शकुंतलम के लेखक कौन है? तो अभिज्ञान शकुंतलम के लेखक हैं कालिदास। कौन हो जाएगा? कालिदास हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए। चलिए यहाँ पे सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि प्रयाग प्रशस्ति का संबंध किस गुप्त शासक से है? तो प्रयाग प्रशस्ति का शासन देख सकते हैं प्रयाग प्रशस्ति का संबंध है वह समुद्रगुप्त से है। किससे है? समुद्रगुप्त से है, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि अर्थशास्त्र एवं इंडिका से किस राजवंश की जानकारी मिलती है? अर्थशास्त्र एवं इंडिका से किस राजवंश की जानकारी मिलती है? तो यह हो जाएगा मौर्य। किस राजवंश? मौर्य राजवंश, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है उपनिषदों की संख्या कितनी है? देख सकते हैं उपनिषदों की संख्या कितनी है? तो उपनिषदों की संख्या 108 हो जाएगा। क्या हो जाएगा? 108 हो जाएगा। उपनिषद की संख्या 108 हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है फहियान किसके शासनकाल में भारत आया था? तो फहियान आया था, देख सकते हैं चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के शासनकाल में, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के शासनकाल में फहियान भारत आया था। तो चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे। देख सकते हैं यहाँ पे नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि मेगास्थनीज कौन था? देख सकते हैं मेगास्थनीज कौन था? तो देख सकते हैं मेगास्थनीज था जो एक राजदूत था। क्या है? एक राजदूत था, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। मेगास्थनीज एक राजदूत था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि पंच चिन्ह वाले सिक्के बने थे। तो पंच चिन्ह वाले सिक्के बने थे यानी चांदी और तांबे दोनों से, बीसी दोनों से, चांदी और तांबे दोनों से बने थे।
चलिए यहाँ पे तेईस नंबर क्वेश्चन है कि भीष्म को और क्या कहा जाता था? तो भीष्म को गंगा पुत्र कहा जाता था। भीष्म को गंगा पुत्र कहा जाता था, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, अभिमन्यु किसका पुत्र था? देख सकते हैं अभिमन्यु किसका पुत्र था? तो अभिमन्यु अर्जुन का पुत्र था। किसका? अभिमन्यु था जो अर्जुन का पुत्र था। चलिए यहाँ पे देखेंगे, देख सकते हैं पच्चीस नंबर प्रश्न है कि द्रौपदी को स्वयंवर को किसने जीता था? द्रौपदी को स्वयंवर को किसने जीता था? तो यह जीता था अर्जुन ने। किसने? अर्जुन ने जीता था, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। छब्बीस नंबर प्रश्न है कि कौरवों की संख्या कितनी थी? तो कौरव की जो संख्या थी वह सौ था। कितना? सौ था, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, महाभारत की रचना किस भाषा में हुई थी? तो देख सकते हैं महाभारत की रचना हुई थी जो संस्कृत भाषा में हुआ था। किस भाषा में हुआ था? संस्कृत भाषा में हुआ था, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि ऋग्वैदिक लोग किसकी पूजा करते थे? तो ऋग्वैदिक लोग थे जो प्राकृतिक की पूजा करते थे। किसकी पूजा करते थे? प्राकृतिक की, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, नाथ मुनि का संबंध किससे है? तो नाथ मुनि का संबंध वैष्णव धर्म से है। किस धर्म से? वैष्णव धर्म से है, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि सुत्त पिटक किस धर्म से संबंधित है? सुत्त पिटक किस धर्म से संबंधित है? तो देख सकते हैं सुत्त पिटक है जो बौद्ध धर्म से संबंधित है। किस धर्म से? बौद्ध धर्म से संबंधित है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि महात्मा बुद्ध का बचपन का क्या नाम था? तो महात्मा बुद्ध का बचपन का नाम था सिद्धार्थ नाम था। क्या नाम था? सिद्धार्थ नाम था। महात्मा बुद्ध का बचपन का नाम सिद्धार्थ था। तो चलिए देख सकते हैं महात्मा बुद्ध का बचपन का नाम सिद्धार्थ था। क्या नाम था? सिद्धार्थ था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि बौद्ध प्रथम बौद्ध संगति किस शासक के समय में हुआ था? तो प्रथम बौद्ध संगति हुआ था जो अजात शत्रु के समय में हुआ था। किसके समय में? अजात शत्रु के समय में हुआ था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, तो चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि महावीर ने पार्श्वनाथ के सिद्धांतों में कौन सा नया सिद्धांत जोड़ा था? तो महावीर ने पार्श्वनाथ के सिद्धांतों में नया सिद्धांत ब्रह्मचर्य जोड़ा था। क्या जोड़ा था? ब्रह्मचर्य, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि प्राचीन भारत में धाम की शुरुआत किस शासक ने की थी? देख सकते हैं प्राचीन भारत देख सकते हैं कि प्राचीन भारत में धाम की शुरुआत की थी अशोक ने। किसने किया था? अशोक ने किया था, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है बुद्ध चरित्र की रचना किसने की थी? देख सकते हैं बुद्ध चरित्र की रचना किसने की थी? तो बुद्ध चरित्र की रचना अश्वघोष ने किया था। किसने? अश्वघोष ने किया था, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है <clears throat> कि प्रथम जैन संगति कहाँ हुई थी? तो प्रथम जैन संगति हुई थी पाटलिपुत्र में। कहाँ हुआ था? प्रथम जैन संगति हुई थी पाटलिपुत्र में, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि पावापुरी का संबंध किस धर्म से है? तो पावापुरी का संबंध जैन धर्म से है। पावापुरी का संबंध किस धर्म से है? यह हो जाएगा जैन धर्म, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कादम्बरी, देख सकते हैं कादम्बरी के लेखक कौन है? कादम्बरी का लेखक कौन है? तो कादम्बरी का लेखक बाणभट्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कादम्बरी का लेखक बाणभट्ट हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं बसवन्ना किस आंदोलन से जुड़े थे? तो बसवन्ना जुड़े हुए थे वीर शैव लिंगायत से। किससे? वीर शैव लिंगायत से जुड़े हुए थे, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि आईने अकबरी, आईने अकबरी कितने भागों में विभक्त है? देख सकते हैं आईने अकबरी हैं जो पांच भागों में विभक्त हैं। आईने अकबरी पांच भागों में विभक्त है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि आईने अकबरी के अनुसार भूमि को कितने भागों में बांटा गया था? तो आईने अकबरी के अनुसार भूमि को चार भागों में बांटा गया था। कितने भागों में? चार भागों में बांटा गया था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि टोडरमल अकबर के, अकबर के दरबार में क्या था? तो टोडरमल था जो अकबर के दरबार में वित्त मंत्री था। क्या था? वित्त मंत्री था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है आईने अकबरी में किसके शासन का वर्णन है? आईने अकबरी में किसके शासन का वर्णन है? तो आईने अकबरी में है अकबर के शासन का वर्णन। किसके शासन का? अकबर के शासन का वर्णन है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि कुतुब मीनार कहाँ स्थित है? देख सकते हैं कुतुब मीनार कहाँ स्थित है? तो कुतुब मीनार दिल्ली में स्थित है। कहाँ स्थित है? कुतुब मीनार दिल्ली में स्थित है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है हुमायूं नामा का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया? देख सकते हैं हुमायूं नामा को अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया था? तो एम एस बेबरीज। देख सकते हैं एम एस बेबरीज ने हुमायूं नामा को अंग्रेजी में अनुवाद किया था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि मुगल दरबार के अभिवादन का तरीका निम्न में से कौन सा था? तो मुगल दरबार में अभिवादन का तरीका देख सकते हैं कोनिस, सजीदा, पायवोस, इनमें से सभी हैं जो अभिवादन का तरीका था। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि अकबर ने दीन इलाही कब शुरू किया था? देख सकते हैं अकबर ने दीन इलाही कब शुरू किया था? तो अकबर ने दीन इलाही पंद्रह सौ इक्यासी में शुरू किया था। कब शुरू किया था? पंद्रह सौ इक्यासी में, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि गुलबदन बेगम क्या थी? देख सकते हैं गुलबदन बेगम क्या थी? तो गुलबदन बेगम थी जो लेखिका थी। क्या थी? लेखिका थी, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि मुगल चित्रकला किसके समय में चरमोत्कर्ष पर थी? तो मुगल काल में चित्रकला का चरमोत्कर्ष पर था जहांगीर के शासनकाल में। किसके शासनकाल में? जहांगीर के शासनकाल में था। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं पचास नंबर प्रश्न है कि तुजुक ए जहांगीरी किसने लिखी थी? तो तुजुक ए जहांगीरी लिखी थी किसने? तो यह जहांगीर ने लिखा था। तुजुक ए जहांगीरी लिखा था जहांगीर ने, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि मुमताज महल किसकी पुत्री थी? तो मुमताज महल थी जो असलफ खां की पुत्री थी। मुमताज महल, मुमताज महल थी जो असलफ खां की पुत्री थी। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं बावन नंबर प्रश्न है कि औरंगजेब ने अपना अंतिम जीवन भारत के किस क्षेत्र में बिताया था? औरंगजेब ने अपना अंतिम जीवन बिताया था दक्षिण भारत में। कहाँ बिताए थे? दक्षिण भारत में बिताए थे, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए तिरपन नंबर प्रश्न है कि पानीपत के प्रथम युद्ध में किसकी पराजय हुई थी? तो पानीपत का जो प्रथम युद्ध हुआ था उसमें पराजय हुआ था इब्राहिम लोदी का। किसका? इब्राहिम लोदी को पराजित किया गया था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि किस प्रशासनिक सुधार के लिए शेरशाह विशेष तौर पर जाना जाता है? तो देख सकते हैं किस प्रशासनिक सुधार के लिए शेरशाह विशेष तौर पर जाना जाता है, तो यह भूमि सुधार व्यवस्था। कौन सा व्यवस्था? भूमि सुधार व्यवस्था, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि ताजमहल किसकी याद में बनाया गया था? ताजमहल किसकी याद में बनाया गया था? तो ताजमहल बनाया गया था मुमताज के याद में। किसके याद में? मुमताज के याद में, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि हुमायूं का मकबरा कहाँ स्थित है? तो हुमायूं का मकबरा है जो दिल्ली में स्थित है। कहाँ स्थित है? हुमायूं का मकबरा दिल्ली में स्थित है, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए संतावन नंबर प्रश्न है कि हरिहर एवं बुक्का ने कब विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी? हरिहर एवं बुक्का ने कब विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी? तो यह 1336 में किया था। कब किए थे? 1336 में, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, हम्पी किस राज्य से संबंधित है? देख सकते हैं हम्पी किस राज्य से संबंधित है, तो हम्पी है जो विजयनगर से संबंधित है। किससे? विजयनगर से, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, अयंगर व्यवस्था संबंधित थी। तो अयंगर व्यवस्था किससे संबंधित थी? तो अयंगर व्यवस्था थी जो विजयनगर से संबंधित था। किससे? विजयनगर से, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि विजयनगर साम्राज्य के सेवा के लिए दिए जाने वाले भूमिदान क्या कहलाता था? तो विजयनगर साम्राज्य में जो सेवा के लिए दिए जाने वाले जो भूमिदान है उसको क्या कहते थे? तो उसको कहते थे, देख सकते हैं, अमरम। क्या कहते थे? अमरम कहते थे, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं विजयनगर में मंदिर के प्रवेश द्वार को क्या कहा जाता था? तो विजयनगर में मंदिर के प्रवेश द्वार को गोरपुरम कहा जाता था। क्या कहा जाता था? गोरपुरम, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा।
चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि महाराष्ट्र का संत कौन थे? तो महाराष्ट्र का जो संत था वह देख सकते तुकाराम, रामदास, ज्ञानेश्वर, इनमें से सभी थे जो महाराष्ट्र के संत थे। चलिए यहाँ पे तिरसठ नंबर क्वेश्चन है कि दादू का संबंध कहाँ से था? देख सकते हैं दादू का संबंध कहाँ से था? तो यह हो जाएगा तिरसठ का ऑप्शन नंबर ए, राजस्थान से। दादू का संबंध था जो राजस्थान से था। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं शंकराचार्य का मत है, तो शंकराचार्य का मत है देख सकते हैं अद्वैतवाद। शंकराचार्य का मत कैसा है? अद्वैतवाद है, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए 65 नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि काशी में किस प्रसिद्ध संत का जन्म हुआ था? काशी में किस प्रसिद्ध संत का जन्म हुआ था? तो यह हुआ था कबीर का। किसका? कबीर का, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि नानक का जन्म कहाँ हुआ था? तो नानक का जन्म कहाँ हुआ था? तो देख सकते हैं नानक का जन्म हुआ था वह तलाबंडी में हुआ था। कहाँ हुआ था? तलाबंडी में हुआ था, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि अजमेर स्थित मुद्दीन चिश्ती का दरगाह पर सर्वप्रथम कौन सुल्तान गया था? तो अजमेर स्थित मुद्दीन चिश्ती के दरगाह पर सर्वप्रथम गया था मोहम्मद बिन तुगलक ने। किसने गया था? मोहम्मद बिन तुगलक ने, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है तहकीक ए हिंद किसका यात्रा वृत्तांत लिखा है? देख सकते हैं तहकीक ए हिंद में किसका यात्रा वृत्तांत लिखा गया है? तो देख सकते हैं तहकीक ए हिंद में लिखा गया है अलबरूनी का। किसका? अलबरूनी का यात्रा वृत्तांत लिखा गया है, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि किस यात्री ने अपने यात्रा जाने पर जाने के लिए अपने घर को छोड़ा था? किस यात्री ने यात्रा जाने के लिए अपने घर को छोड़ा था? तो यह इब्न बतूता ने। किसने? इब्न बतूता ने। चलिए नेक्स्ट देख सकते हैं इब्न बतूता ने अपने यात्रा जाने पर घर छोड़ा था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि कैप्टन हॉकिंस किस देश का था? कैप्टन हॉकिंस था जो जहांगीर के दरबार में आया था कैप्टन हॉकिंस, वह किस देश का था? तो वह था देख सकते हैं इंग्लैंड का था। कहाँ का था? इंग्लैंड का, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए इकहत्तर नंबर प्रश्न है कि मद्रास में मुनरो ने भूमि व्यवस्था के लिए कौन सी व्यवस्था शुरू की थी? तो देख सकते हैं मद्रास में मुनरो ने जो भूमि व्यवस्था की शुरुआत की थी वह रियायतबारी था। कौन सा व्यवस्था था? रियायतबारी, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है अस्थायी बंदोबस्त किस स्थान से जुड़ा था? देख सकते हैं अस्थायी बंदोबस्त किस स्थान से जुड़ा था? तो अस्थायी बंदोबस्त था जो बंगाल से जुड़ा हुआ था। किससे? बंगाल से जुड़ा हुआ था, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है फ्रांसीसी बुक्कान कौन था? तो फ्रांसीसी बुक्कान था जो सर्वेक्षण था। फ्रांसीसी बुक्कान क्या था? तो यह सर्वेक्षण था, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा।
चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, संस्थाल विद्रोह का संबंध किस संस, किस राज्य से था? तो संस्थाल विद्रोह का संबंध था वह बंगाल से था। किससे संबंध था? संस्थाल विद्रोह का संबंध बंगाल से था, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए 75 नंबर प्रश्न है कि बिरसा मुंडा ने कौन सा विद्रोह किया था? तो बिरसा मुंडा ने किया था उलगुलान विद्रोह। बिरसा मुंडा ने कौन सा विद्रोह किया था? उलगुलान विद्रोह, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, सिद्धू एवं कान्हू का संबंध किस विद्रोह से था? तो सिद्धू एवं कान्हू का संबंध संस्थाल विद्रोह से था। किससे? संस्थाल विद्रोह से था, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए 77 नंबर प्रश्न है कि बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त शुरू करने के छः छः किसको दिया जाता है? बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त को शुरू करने का क्षय किसे दिया जाता है? तो यह दिया जाता है लॉर्ड कॉर्नवालिस को। किसको? लॉर्ड कॉर्नवालिस को, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं 77 नंबर प्रश्न है कि बेगम हजरत महल ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व कहाँ से किया था? तो बेगम हजरत महल ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह किया था अवध से। कहाँ से शुरू किए थे? अवध से शुरू किया था, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा? किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा था? तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे हो जाएगा डी, यानी बी डी सावरकर ने। किसने? बी डी सावरकर ने। देख सकते हैं अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा था। चलिए यहाँ पे 80 नंबर प्रश्न है कि बहादुर शाह जफर को कहाँ से गिरफ्तार किया गया था? तो देख सकते हैं बहादुर शाह जफर को हुमायूं के मकबरे से गिरफ्तार किया गया था। बहादुर शाह जफर को हुमायूं के मकबरे से गिरफ्तार किया गया था, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए यहाँ पे अस्सी नंबर इक्यासी नंबर प्रश्न है कि व्यापकत्व का सिद्धांत किसने लागू किया था? तो देख सकते हैं व्यापकत्व का सिद्धांत लागू किया था लॉर्ड डलहौजी ने। किसने? लॉर्ड डलहौजी ने, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि सात दीपों का नगर, सात दीपों का नगर कहा जाता है। देख सकते हैं सात दीपों का नगर बम्बई को कहा जाता है। किसको? सात दीपों का नगर बम्बई को कहा जाता है, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि विक्टोरिया मेमोरियल किस शहर में स्थित है? देख सकते हैं विक्टोरिया मेमोरियल है जो किस शहर में स्थित है? तो विक्टोरिया मेमोरियल है कलकत्ता में स्थित है। कहाँ है? कलकत्ता में, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि इंडिया गेट का निर्माण कब हुआ था? तो देख सकते हैं इंडिया गेट का निर्माण 1921 में हुआ था। कब हुआ था? इंडिया गेट का निर्माण 1921 में हुआ था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है वास्को डी गामा भारत में सबसे पहले कहाँ आया था? तो देख सकते हैं वास्को डी गामा भारत में सबसे पहले केरल आया था। कहाँ आया था? केरल आया था, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। वास्को डी गामा सबसे पहले केरल आया था। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं छियासी नंबर क्वेश्चन है कि अखिल भारतीय स्तर पर पहली जनगणना कब हुई थी? तो अखिल भारतीय स्तर पर जो पहली जनगणना हुई थी वह अठारह सौ बहत्तर में हुआ था। कब हुआ था? अठारह सौ बहत्तर में हुआ था, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि चौरी चौरा किस राज्य में स्थित है? तो देख सकते हैं चौरी चौरा है जो उत्तर प्रदेश में स्थित है। चौरी चौरा किस राज्य में स्थित है? यह हो जाएगा उत्तर प्रदेश, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि 1917 में गांधी जी किसके अनुरोध पर चंपारण आए थे? तो देख सकते हैं 1917 में गांधी जी किसके अनुरोध पर चंपारण आए थे? तो राजकुमार शुक्ल के अनुरोध पर। किसके अनुरोध पर? राजकुमार शुक्ल के, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं नवासी नंबर प्रश्न है कि जलियांवाला बाग भारत के किस राज्य में स्थित है? जलियांवाला बाग है जो भारत के किस राज्य में स्थित है? तो यह पंजाब में स्थित है। कहाँ? पंजाब में स्थित है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि काला कानून किसे कहा गया है? तो काला कानून कहा गया है रॉलेट एक्ट को। काला कानून किसे कहा गया है? रॉलेट एक्ट को कहा गया है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि स्वराज दल की स्थापना कब हुई थी? तो देख सकते हैं स्वराज दल की जो स्थापना हुई थी वह 1923 में हुआ था। कब हुआ था? 1923 में, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है भारत छोड़ो आंदोलन किस वर्ष शुरू हुआ था? देख सकते हैं भारत छोड़ो आंदोलन किस वर्ष शुरू हुआ था? तो यह हो जाएगा 1942 में। भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था 1942 में हुआ था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि सिंगापुर में सुभाष चंद्र बोस ने किसका गठन किया था? सिंगापुर में सुभाष चंद्र बोस ने किसका गठन किया था? तो यह किया था आज़ाद हिंद फौज का। किसका? आज़ाद हिंद फौज का गठन किया था, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि 1938 एवं उन्नीस सौ उनचालीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन बने थे? तो 1938 एवं उनचालीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे सुभाष चंद्र बोस। कौन बने थे? सुभाष चंद्र बोस बने थे, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि सिद्धि कार्रवाई की धमकी किसने दी थी? सिद्धि कार्रवाई की धमकी किसने दी थी? तो सिद्धि कार्रवाई की धमकी दी थी मुस्लिम लीग ने। किसने? मुस्लिम लीग ने दी थी। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं छियानवे नंबर प्रश्न है कि भारतीय स्वतंत्रता के समय ब्रिटेन के, ब्रिटेन में किस दल का सरकार थी? भारतीय स्वतंत्रता के समय समय ब्रिटेन में किस दल की सरकार थी? तो यह थी लेबर पार्टी का सरकार। किस पार्टी का? लेबर पार्टी का सरकार ब्रिटेन में था।
नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि स्वतंत्र भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? तो देख सकते हैं स्वतंत्र भारत के अंतिम गवर्नर जनरल थे, देख सकते हैं स्वतंत्र भारत के अंतिम गवर्नर जनरल थे सी चक्रवर्ती राजगोपालचारी। कौन थे? सी चक्रवर्ती राजगोपालचारी, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि भारत के संविधान का पिता किसे कहा जाता है? भारत के संविधान का पिता किसे कहा जाता है? तो यह कहा जाता है डॉक्टर बी आर अंबेडकर को। किसको? डॉक्टर बी आर अंबेडकर को भारतीय संविधान का पिता कहा जाता है। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के अनुसार संप्रभुता किसमें निहित है? तो भारतीय संविधान के अनुसार जो संप्रभुता निहित है वह संविधान में निहित है। किसमें? संविधान में निहित है, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि स्वतंत्र भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? देख सकते हैं स्वतंत्र भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? तो जवाहरलाल नेहरू हो जाएगा। क्या हो जाएगा? जवाहरलाल नेहरू, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दे, फिर चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न देखते हैं। तो चलिए देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर जो क्वेश्चन है कि मोहनजोदड़ो किस भाषा का शब्द है? तो देख सकते हैं मोहनजोदड़ो है जो सिंधी भाषा का शब्द है। किस भाषा का? सिंधी भाषा का शब्द है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि राय बहादुर दयाराम साहनी ने कहाँ उत्खनन करवाया था? तो राय बहादुर दयाराम साहनी ने हड़प्पा में उत्खनन करवाया था। कहाँ उत्खनन करवाया था? हड़प्पा में उत्खनन करवाया था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? तो देख सकते हैं हड़प्पा सभ्यता है जो कांस्य युग की सभ्यता है, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी के निवासी को किस धातु का ज्ञान नहीं था? तो सिंधु घाटी के निवासी के लोगों को लोहा धातु का ज्ञान नहीं था। किस धातु का? लोहा धातु का ज्ञान नहीं था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन था? तो हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर मोहनजोदड़ो था। कौन सा नगर था? हड़प्पा सभ्यता के सबसे बड़ा नगर मोहनजोदड़ो था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे स्थित है? तो देख सकते हैं मोहनजोदड़ो है जो सिंध नदी के किनारे स्थित है। किस नदी के? सिंध नदी के किनारे स्थित है, यानी आप सॉरी देख सकते हैं कि मोहनजोदड़ो है जो सिंधु नदी के किनारे स्थित है। किस नदी के? सिंधु नदी के किनारे स्थित है, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न देखेंगे कि हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? तो हड़प्पा है जो रावी नदी के किनारे स्थित है। किस नदी के किनारे? हड़प्पा रावी नदी के किनारे स्थित है। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि अशोक के किस शिलालेख में कलिंग विजय का पता चलता है? अशोक के किस शिलालेख में कलिंग विजय का पता चलता है? तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, तेरहवां शिलालेख। कौन सा शिलालेख? तेरहवां शिलालेख में। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि समुद्रगुप्त का वर्णन किस अभिलेख में है? तो देख सकते हैं समुद्रगुप्त का वर्णन है प्रयाग प्रशस्ति में है। किसमें? प्रयाग प्रशस्ति में है, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन, इंडिका किनकी रच, इंडिका की रचना किसने की? तो इंडिका की रचना की थी मेगास्थनीज ने। किसने? इंडिका की रचना मेगास्थनीज ने किया था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि बिंदुसार किसका पुत्र है? देख सकते हैं बिंदुसार किसका पुत्र था? तो बिंदुसार था जो चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र था। किसका? चंद्रगुप्त मौर्य का, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पे नहीं जना रहा है थोड़ा सा, तो चलिए यहाँ से देख लेते हैं कि मगध की राजधानी कहाँ थी? तो मगध की राजधानी राजगिरी थी। कहाँ थी? राजगिरी, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि नालंदा महाविहार किसने बनवाया था? देख सकते हैं नालंदा महाविहार कुमार गुप्त ने बनवाया था। किसने? कुमार गुप्त ने, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे, देख सकते हैं कि अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? तो अर्थशास्त्र के लेखक कौटिल्य हो जाएगा। कौन हो जाएगा? अर्थशास्त्र के लेखक कौटिल्य हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि महाभारत की रचना किस भाषा में हुई थी? तो देख सकते हैं महाभारत की रचना हुई थी जो संस्कृत भाषा में हुआ था। किस भाषा में? संस्कृत भाषा में हुआ था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि देख सकते हैं सलेखन किस धर्म का मृत्यु विद्यमान है? तो सलेखन है जो जैन धर्म का मृत्यु विद्यमान है। किसका? जैन धर्म का, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि अशोक द्वारा बनवाए गए स्तूपों की संख्या कितनी थी? तो अशोक द्वारा जो बनाया गया स्तूप की संख्या था वह चौरासी हजार था। कितना था? चौरासी हजार था, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि बुद्ध के बचपन का क्या नाम था? तो बुद्ध का बचपन का नाम सिद्धार्थ था। क्या था? सिद्धार्थ नाम था बुद्ध के बचपन का। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि प्रथम बौद्ध संगति किस शासनकाल में हुई थी? प्रथम बौद्ध संगति किसके शासनकाल में हुई थी? तो प्रथम बौद्ध संगति हुई थी अजात शत्रु के शासनकाल में। किसके शासनकाल में? अजात शत्रु के शासनकाल में, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है हीनयान तथा महायान किस धर्म से संबंधित है? देख सकते हैं हीनयान तथा महायान किस धर्म से संबंधित है? तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बौद्ध धर्म से। किस धर्म से? बौद्ध धर्म से संबंधित है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? देख सकते हैं महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो यह हो जाएगा option number C, Lumbini Nepal में हुआ था। महावीर का जन्म हुआ था लुम्बिनी नेपाल में हुआ था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि त्रिपिटक का संबंध किससे है? तो देख सकते हैं त्रिपिटक का संबंध है जो बौद्ध धर्म से है। किस धर्म से है? बौद्ध धर्म से है, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है अकबर का शासनकाल क्या था? तो अकबर का शासनकाल था सोलह सौ छप्पन से सॉरी पंद्रह सौ छप्पन से सोलह सौ पाँच। अकबर का शासनकाल था पंद्रह सौ छप्पन से सोलह सौ पाँच था, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा।
देख सकते हैं दस्तूर क्या था? तो दस्तूर इनमें से कोई नहीं था, दस्तूर इनमें से कोई नहीं, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि संसब किस धातु से बना था? तो देख सकते हैं संसब था जो सोना धातु से बना था। किस धातु से? सोना धातु से बना था, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि भारत में तंबाकू का पौधा कौन लाया था? देख सकते हैं भारत में तंबाकू का पौधा कौन लाया था? तो यह पुर्तगालियों ने लाया था। भारत में तंबाकू का पौधा पुर्तगालियों ने लाया था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि कुतुब मीनार का निर्माण किसने आरंभ किया था? चलिए कुतुब मीनार का निर्माण किसने आरंभ किया था? तो कुतुब मीनार का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था। किसने? कुतुबुद्दीन ऐबक ने, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि तुर्क ए जहांगीरी की रचना किसने किया था? तो देख सकते हैं तुर्क ए जहांगीर का रचना जहांगीरे ने किया था। तुर्क ए जहांगीर की रचना जहांगीरे ने किया था, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि ताजमहल का निर्माण किसने करवाया था? तो ताजमहल का निर्माण शाहजहां ने करवाया था। किसने? शाहजहां ने करवाया था, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे, देख सकते हैं फ्रेंड नहीं जाना रहा है, यहाँ से जाना रहा है कि सिख के दसवें गुरु कौन थे? तो सिख के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह थे। कौन थे? गुरु गोविंद सिंह थे। चलिए देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पे नहीं जाना रहा है बढ़िया से। यहाँ पे देख सकते हैं जामा मस्जिद कहाँ स्थित है? तो जामा मस्जिद नई दिल्ली है। जामा मस्जिद कहाँ है? नई दिल्ली है। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड जहांगीर का शासनकाल पूछ रहा है, तो जहांगीर का शासनकाल कब से? तो 1605 से 1627। जहांगीर का शासनकाल 1605 से 1627। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि घाघरा का युद्ध में बाबर ने किसे पराजित किया था? तो देख सकते हैं घाघरा का युद्ध हुआ था जो देख सकते हैं राणा सांगा को पराजित किया था। किसको? राणा सांगा को पराजित किया था बाबर ने। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया था? तो हल्दी घाटी का युद्ध 1576 में लड़ा गया था। कब लड़ा गया था? 1576 में लड़ा गया था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि तानसेन किसके दरबार में पर्याप्त गायक थे? तानसेन थे जो किसके दरबार के पर्याप्त गायक थे? तो यह अकबर के थे। किसके? अकबर के दरबार के, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि तालीकोटा का युद्ध कब हुआ था? तो तालीकोटा का युद्ध हुआ था 1565 में। कब हुआ था? 1565 में हुआ था, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी? तो देख सकते हैं विजयनगर साम्राज्य की स्थापना 1336 में हरिहर एवं बुक्का दोनों भाई ने किया था विजयनगर साम्राज्य की स्थापना। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है तेनालीराम का संबंध किस साम्राज्य से है? देख सकते हैं तेनालीराम का संबंध किस साम्राज्य से है? तो तेनालीराम का संबंध है जो विजयनगर साम्राज्य से है। किससे? विजयनगर साम्राज्य से, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है अमुक्त मल्याद किसने लिखा था? देख सकते हैं अमुक्त मल्याद किसने लिखा था? तो देख सकते हैं अमुक्त मल्याद लिखा था कृष्णदेव राय ने। किसने? कृष्णदेव राय ने लिखा था, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पे गोरपुरम का संबंध गोरपुरम से आप क्या समझते हैं? तो देख सकते हैं गोरपुरम मंदिर के प्रवेश द्वार को गोरपुरम कहा जाता है, मंदिर के प्रवेश द्वार को। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, विजयनगर की यात्रा करने वाला पहला विदेशी यात्री कौन था? विजयनगर के यात्रा करने वाला जो पहला विदेशी यात्री था वह निकोलो कॉन्टी था। कौन था? निकोलो कॉन्टी था। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं छियालीस नंबर, देख सकते हैं अफनासी निकितन किस देश का निवासी था? तो अफनासी निकितन था जो रूस के, देख सकते हैं रूस के निवासी था। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि तुल्लु वंश का संस्थापक कौन था? तो तुल्लु वंश का संस्थापक था वीर नरसिंह राय ने। किसने किया था? वीर नरसिंह राय ने किया था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि हम्पी को यूनेस्को ने कब पुरातत्व स्थल घोषित किया था? हम्पी को यूनेस्को ने कब पुरातत्व स्थल घोषित किया था? तो यह 1986 में किया था। कब किया था? 1986 में। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ स्थित है? तो प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर हम्पी में स्थित है। कहाँ स्थित है? हम्पी में, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कबीर किसके शिष्य थे? देख सकते हैं कबीर किसके शिष्य थे? तो यह हो जाएगा रामानंद का। किसका? रामानंद का, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि चैतन्य महाप्रभु किसके उपासक थे? तो चैतन्य महाप्रभु थे जो विष्णु के उपासक थे। किसके? विष्णु के, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। तो चलिए देख सकते हैं फ्रेंड आज के लिए इतना ही। तो चलिए अब टेस्ट होने वाला है, इसी में टेस्ट सीरीज शुरू कर रहे हैं फ्रेंड। आप लोग फटाफट कमेंट करिएगा और देख सकते हैं आपको रिप्लाई मिलेगा यहाँ पे। आपको देख सकते हैं फ्रेंड 100 objective लेकर आए हैं। क्वेश्चन है बिल्कुल बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा क्वेश्चन तैयार किया गया है, वही क्वेश्चन से आप लोगों को टेस्ट ले रहे हैं। तो चलिए इसी वीडियो में टेस्ट को शुरू कर रहे हैं। तो चलिए देख सकते हैं फ्रेंड फटाफट आप लोग आंसर करिएगा और फटाफट अपने फ्रेंड के पास शेयर करिए, क्योंकि कल इसी प्रश्न आने वाला है, यही सब प्रश्न कल रहने वाला है फ्रेंड। तो चलिए टेस्ट को लेकर आते हैं इसी वीडियो में। तो चलिए टेस्ट लेकर आ रहे हैं फ्रेंड। तो चलिए देख सकते हैं इसी से टेस्ट लेने वाले हैं फ्रेंड। सीरीज ई है और इतिहास का क्वेश्चन है, बिल्कुल बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा तैयार किया गया प्रश्न पत्र है। तो चलिए फटाफट आप लोग आंसर दीजिएगा, देखते हैं कौन कितना नंबर लाता है फ्रेंड। तो चलिए देख सकते हैं कुल 100 objective लेकर आए हैं और 100 का जवाब आप ही को देना है। हम आंसर यहाँ पे नहीं शेयर करने वाले हैं, आप लोग कमेंट में करिएगा तो आपका रिप्लाई मिलेगा फ्रेंड। आप लोग देख लीजिएगा कि कितना आप लोग पानी में है और कल इसी में से ही प्रश्न आने वाला है। तो चलिए बात को ना बढ़ाते हुए फ्रेंड यहाँ पे टेस्ट सीरीज को शुरू करते हैं। तो चलिए देख सकते हैं पहला नंबर क्वेश्चन है देख सकते हैं पहला नंबर क्वेश्चन है, पहला नंबर क्वेश्चन है कि माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ किनकी आत्मकथा है। देख सकते हैं इसमें चार ऑप्शन है। पहला है टॉलटस, दूसरा है मदन मोहन मालवीय, तीसरा है महात्मा गांधी और चौथा है रविंद्रनाथ टैगोर। तो चलिए फटाफट कमेंट करिए कि माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ किनकी आत्मकथा है। तो चलिए दूसरा नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि सर की उपाधि किसने वापस की थी। देख सकते हैं सर की उपाधि किसने वापस की थी, तो ये है महात्मा गांधी, बी है बाल गंगाधर तिलक, सी है रविंद्रनाथ टैगोर, डी है सुभाष चंद्र बोस। तो चलिए सर की उपाधि किसने वापस की थी, फटाफट कमेंट करिए। तो चलिए देख सकते हैं तीसरा नंबर क्वेश्चन है कि 1919 के अधिनियम को, देख सकते हैं 1919 के अधिनियम को क्या कहा जाता है। तो देख सकते हैं 1919 के अधिनियम को क्या कहा जाता है। ए है रॉलेट एक्ट, बी है माल्टो, देख सकते हैं माले मिंटो सुधार एक्ट और सी है मान मान देख सकते हैं मांटेयू चेम्सफोर्ड सुधार एक्ट और डी है वार्नल कूलर एक्ट। तो चलिए 1919 के अधिनियम को क्या कहा जाता है, तीसरा का फटाफट कमेंट करिए। तो चलिए चौथा नंबर क्वेश्चन देखेंगे। देख सकते हैं चौथा नंबर क्वेश्चन है कि 24 जनवरी 1950 को भारतीय संविधान सभा के कितने सदस्य ने संविधान पर हस्ताक्षर किए थे। देख सकते हैं कि 24 जनवरी 1950 को जो संविधान सभा के कितने सदस्य ने संविधान पर हस्ताक्षर किया था। ए है 200, बी है 225, सी है दो सौ चौरासी, डी है 300। तो फटाफट कमेंट करिए चार का आंसर क्या होगा। तो चलिए यहाँ पे पांच नंबर प्रश्न देखते हैं कि कैबिनेट मिशन के सदस्य थे, कैबिनेट मिशन के सदस्य थे A Pethick Lawrence, B A B Alexander, C sir देख सकते हैं स्टेफोर्ड क्रिप्स और डी इनमें से सभी। तो देख सकते हैं कैबिनेट मिशन के सदस्य और चार ऑप्शन है, फटाफट कमेंट करिए कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो चलिए देख सकते हैं पचमा का कमेंट करिए। बिल्कुल यहाँ पे टेस्ट शुरू हो गया है, आप लोग देख सकते हैं। छठा नंबर, भारतवर्ष किस भारतवर्ष गणतंत्र कब बना। देख सकते हैं भारत किस वर्ष गणतंत्र बना, भारत किस वर्ष गणतंत्र बना। ए उन्नीस सौ सैंतालीस, बी उन्नीस सौ पचास, सी उन्नीस सौ बावन, डी उन्नीस सौ संतावन। तो चलिए देख सकते हैं भारत गणतंत्र कब बना, फटाफट कमेंट करिए। छः का, छः का आंसर क्या होगा। तो चलिए सात नंबर देखते हैं कि भारतवर्ष का अंतिम वायसराय कौन था। देख सकते हैं भारतवर्ष का अंतिम वायसराय कौन था। A Lord Mountbatten, B Chakravarti Rajagopalachari, C Lal Bahadur Shastri, D Radcliffe. तो देख सकते हैं भारत का अंतिम वायसराय कौन था। सात का फटाफट कमेंट करिए। देख सकते हैं चार ऑप्शन है, फटाफट कमेंट करिए। तो चलिए देख सकते हैं टेस्ट शुरू हो गया है फ्रेंड। बिल्कुल यहाँ पे 100 objective का आप लोग को टेस्ट देना है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी। तो देख सकते हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना ए अठारह सौ इक्यासी, बी अठारह सौ पचासी, सी अठारह सौ अट्ठासी और डी अठारह सौ नब्बे। तो देख सकते हैं आठ का क्या होगा, फटाफट कमेंट करिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी। तो चलिए देख सकते हैं नौ नंबर प्रश्न है कि स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे। देख सकते हैं नौ का है स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? A Mahatma Gandhi, B Lord Mountbatten, C Chakravarti Rajagopalachari, D Rajendra Prasad. तो देख सकते हैं नौ का क्या होगा कि स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे। नौ के फटाफट कमेंट करिए। तो चलिए दस नंबर देखेंगे। देख सकते हैं यहाँ पे टेस्ट हो रहा है फ्रेंड कि जय हिंद का नारा किसने दिया था। तो जय हिंद का नारा ए है भगत सिंह, बी है चंद्रशेखर आजाद, सी है जवाहरलाल नेहरू, डी है सुभाष चंद्र बोस। तो दस का फटाफट कमेंट करिए जय हिंद का नारा किसने दिया था। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं ग्यारह नंबर प्रश्न है कि तहकीक ए हिंद किनकी यात्रा वृत्तांत है। तहकीक ए हिंद है जो किनकी यात्रा वृत्तांत है। ए है अल बरूनी, बी है इब्न बतूता, सी है अब्दुल राजाक, डी है मार्को पोलो। तो देख सकते हैं तहकीक ए हिंद है जो किनकी यात्रा वृत्तांत है। तो फटाफट कमेंट करिए। देख सकते हैं फ्रेंड सौ objective यहाँ पे टेस्ट के तौर पर लेकर आए हैं, आप लोग आंसर जरूर दीजिए ताकि देखें फ्रेंड आपका रिप्लाई यहाँ पे देने की कोशिश करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा आपको रिप्लाई यहाँ पे मिलेगा बिल्कुल। आपको देखेंगे कि कितना आप लोग सही करते हैं। तो चलिए यहाँ पे ग्यारह नंबर बारह नंबर प्रश्न देखेंगे कि इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी। English India English East India company की स्थापना कब हुई थी? तो ये है 1600, बी है 1605, सी है 1666, डी है 1690। तो चलिए बारह का फटाफट कमेंट करिए इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी। चलिए यहाँ पे तेरह नंबर प्रश्न देखेंगे कि संस्थाल विद्रोह कब हुआ था। देख सकते हैं संस्थाल विद्रोह कब हुआ था। यह है 1832, बी है 1841, सी है अठारह सौ इक्यावन, डी है अठारह सौ पचपन। फटाफट कमेंट करिए संस्थाल विद्रोह कब हुआ था। तो चलिए तेरह नंबर का आंसर दीजिए फटाफट। तो चलिए देख सकते हैं चौदह नंबर प्रश्न है कि किस गवर्नर जनरल ने महालवारी व्यवस्था को लागू किया था। देख सकते हैं किस गवर्नर जनरल ने महालवारी व्यवस्था को लागू किया था। A Lord Dalhousie, B Lord Wellesley, C Lord William Bentinck और डी लॉर्ड ऑकलैंड। तो देख सकते हैं चार ऑप्शन है यहाँ पे किस गवर्नर जनरल ने महालवारी व्यवस्था को लागू किया था। चलिए यहाँ पे पंद्रह नंबर प्रश्न है कि संस्थाल विद्रोह के नेता कौन था। पंद्रह का फटाफट कमेंट करिए। संस्थाल विद्रोह का नेता कौन था? ए जतरा भगत, बी देख सकते हैं दुबैया गोसाई, सी भागीरथ और डी सिद्धू एवं कान्हू। तो चलिए देख सकते हैं पंद्रह का क्या होगा, फटाफट कमेंट करिए संस्थाल विद्रोह के नेता कौन था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे, सोलह नंबर प्रश्न है। देख सकते हैं सोलह नंबर, दक्कन दंगा आयोग का गठन कब किया गया था। फटाफट कमेंट करिए दक्कन दंगा आयोग का गठन कब किया गया था। ए अठारह सौ सत्तावन, बी अठारह सौ पचहत्तर, सी अठारह सौ सतासी, डी अठारह सौ नब्बे। तो देख सकते हैं दक्कन दंगा आयोग का गठन कब किया गया था, फटाफट कमेंट करिए।
चलिए यहाँ पे सत्रह नंबर प्रश्न है, रानी लक्ष्मीबाई को किस नाम से जाना जाता था? देख सकते हैं रानी लक्ष्मीबाई को किस नाम से जाना जाता था? A Chhabili, B Manu, C Marnika, D इनमें से सभी। तो चलिए फटाफट कमेंट करिए कि रानी लक्ष्मीबाई को और किस नाम से जाना जाता था। सत्रह के फटाफट कमेंट करिए। चलिए यहाँ पे अठारह नंबर प्रश्न है कि अवध में अठारह सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? तो अवध में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किया था किसने? ए है लक्ष्मीबाई, बी है देख सकते हैं वैजाबाई सिंधिया, और सी है बेगम हजरत महल, और डी है बेगम जीतन महल। देख सकते हैं जीनत महल, बेगम जीनत महल। तो चार ऑप्शन है अठारह का, फटाफट कमेंट करिए कि अवध में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था। चलिए यहाँ पे उन्नीस नंबर प्रश्न है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? ए है लॉर्ड क्लाइव हो जाएगा क्लाइव, बी है बेटिंग, सी है कैनिंग, डी है डलहौजी। तो देख सकते हैं अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो फटाफट कमेंट करिए। देख सकते हैं चार ऑप्शन दिया गया है, फटाफट कमेंट करिए। देख सकते हैं फ्रेंड कितना सही होता है। बिल्कुल बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा यहाँ पे क्वेश्चन तैयार किया गया है और बिल्कुल सौ में सौ आपको बनाना है। यहाँ पे आंसर नहीं दिया जा रहा है फ्रेंड, आपको खुद से बनाना है क्योंकि कल एग्जाम है आपको और आज आपको देखना है कि कितना पानी में हम लोग हैं। तो चलिए सौ में सौ आप लोग सही करिए क्योंकि देख सकते हैं history का फाइनल रिवीजन चल रहा था और काफ़ी सारा स्टूडेंट कमेंट किए कि सर टेस्ट भी लीजिए। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट करवा रहे हैं कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का तत्कालीन कारण क्या था। देख सकते हैं अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति था जिसका तत्कालीन कारण क्या था? ए सती प्रथा की समाप्ति, बी व्यापक गत का सिद्धांत, सी चर्बी वाले कारतूस और डी ईसाई धर्म का प्रचार। तो चलिए चार ऑप्शन है, फटाफट कमेंट करिए क्या होगा अठारह सौ सत्तावन की तत्काल क्रांति का तत्कालीन कारण क्या था। चलिए फटाफट कमेंट करिए। देख सकते हैं कि इस नंबर प्रश्न है कि निम्न में से किसने मोहनजोदड़ो का उत्खनन की थे। देख सकते हैं मोहनजोदड़ो का उत्खनन किसने किया था? A Madhav Swarup Vatsya, B Dayaram Sahni, C William Jones, D Rakhal Das Banerjee. तो देख सकते हैं मोहनजोदड़ो का खोज की सॉरी उत्खनन किसने किया था। फटाफट कमेंट करिए का इसका क्या होगा, फटाफट कमेंट करिए। चलिए यहाँ पे बाईस नंबर क्वेश्चन है कि किस धातु का ज्ञान सिंधु घाटी के वासियों में नहीं था। देख सकते हैं किस धातु का ज्ञान था जो सिंधु घाटी के वासियों में नहीं था। ए है सोना, बी है चांदी, सी है लोहा और डी है तांबा। तो चलिए चार ऑप्शन है कि किस धातु किस धातु का ज्ञान सिंधु घाटी के वासियों को नहीं था। तो चलिए फटाफट कमेंट करिए बाईस का क्या आंसर होगा। तो चलिए तेईस नंबर क्वेश्चन है कि एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की थी। देख सकते हैं एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की थी। ए है किंघम, बी है फलिट, सी है डीसी सरकार और डी है विलियम जोन्स। तो चलिए देख सकते हैं एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की थी। तो देख सकते हैं फटाफट आप लोग आंसर दीजिए, एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? चार ऑप्शन है। तो चलिए तेईस का क्या होगा फटाफट कमेंट करिए। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? देख सकते हैं हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? ए है सिंधु, बी है ब्यास, सी है सतलज और डी है रावी। तो देख सकते हैं हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है, तो फटाफट कमेंट करिए। देख सकते हैं यहाँ पे चार ऑप्शन है, सिंधु, ब्यास, सतलज, रावी है। तो फटाफट कमेंट करिए। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि कलिंग की लड़ाई कब लड़ी गई थी? देख सकते हैं कलिंग की लड़ाई कब लड़ी गई थी? ए दो सौ इकसठ, बी दो सौ अस्सी, सी दो सौ पचासी, डी दो सौ नब्बे। तो देख सकते हैं फटाफट कमेंट करिए कि कलिंग की लड़ाई कब लड़ी गई थी। तो देख सकते हैं दो सौ इकसठ का क्या, सॉरी, देख सकते हैं कलिंग की लड़ाई कब लड़ी गई थी। तो देख सकते हैं दो सौ इकसठ, दो सौ अस्सी, दो सौ पचासी और दो सौ नब्बे। तो चलिए फटाफट कमेंट करिए पच्चीस का आंसर क्या होगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, अशोक किस वंश का राजा था? देख सकते हैं अशोक किस वंश का राजा था? ए नंद वंश, बी शुंग वंश और सी हर्यक वंश, डी मौर्य वंश। तो देख सकते हैं फटाफट कमेंट करिए छब्बीस का क्या होगा, अशोक किस वंश का राजा था। तो चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पे नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि पाटलिपुत्र के संस्थापक कौन थे? पाटलिपुत्र के संस्थापक कौन थे? A Bimbisara, B Ajatashatru, C Udayin, D Kanishka. तो पाटलिपुत्र के संस्थापक कौन थे? देख सकते हैं चार ऑप्शन दिया गया है और फटाफट कमेंट करिए सत्ताईस का क्या आंसर होगा। तो चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पे नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि मुद्रा राक्षस किनकी रचना थी? देख सकते हैं मुद्रा राक्षस किनकी रचना थी? A Kautilya, B Visakha Dutta, C Megasthenes, D इनमें से कोई नहीं। तो मुद्रा राक्षस किनकी रचना थी? फटाफट कमेंट करिए अट्ठाईस का क्या आंसर हो जाएगा। मुद्रा राक्षस किनकी रचना थी? फटाफट कमेंट करिए। तो चलिए उनतीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि समुद्रगुप्त की तुलना किससे की जाती है? देख सकते हैं फटाफट कमेंट करिए समुद्रगुप्त की तुलना किससे की जाती है? A Sikandar, B Napoleon, C Fahien, D Buddha. तो देख सकते हैं समुद्रगुप्त की तुलना किससे की जाती है, फटाफट कमेंट करिए। देख सकते हैं उनतीस का क्या आंसर होगा, फटाफट आप लोग बताइए। देख सकते हैं तीस नंबर क्वेश्चन है कि बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? A Bodh Gaya, B Pawapuri, C Lumbini, D Sarnath. तो बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? देख सकते हैं चार ऑप्शन दिया गया है, फटाफट कमेंट करिए तीस का क्या आंसर होगा। <clears throat> तो देख सकते हैं बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था, फटाफट कमेंट करिए। तो चलिए देख सकते हैं इकतीस का क्या होगा। इकतीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? ए लौह युग, बी ताम्र युग, सी कांस्य युग, डी इनमें से कोई नहीं। तो देख सकते हैं हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है, फटाफट कमेंट करिए। इकतीस का क्या आंसर होगा, फटाफट कमेंट करिए। चलिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं। बत्तीस नंबर मोहनजोदड़ो का शाब्दिक मतलब क्या है? मोहनजोदड़ो का <clears throat> शाब्दिक मतलब क्या होगा? तो देख सकते हैं मोहनजोदड़ो का शाब्दिक मतलब ए मृतकों का टीला, बी महान टीला, सी जीवित टीला, डी इनमें से कोई नहीं। तो देख सकते हैं मोहनजोदड़ो का शाब्दिक मतलब क्या होगा, बत्तीस का फटाफट कमेंट करिए।
चलिए तैंतीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि भारतीय पुरातत्व का पिता किसे कहा जाता है। देख सकते हैं भारतीय पुरातत्व का पिता किसे कहा जाता है? A Lord Curzon, B Alexander Cunningham, C Dayaram Sahni और डी लॉर्ड डलहौजी। देख सकते हैं भारतीय पुरातत्व का पिता किसे कहा जाता है। तो तैंतीस का फटाफट कमेंट करिए। देख सकते हैं चार ऑप्शन है, क्या सही होगा, कौन सा ऑप्शन सही होगा, फटाफट कमेंट करिए। चलिए यहाँ पे चौंतीस नंबर प्रश्न, हड़प्पा का उत्खनन किया था, हड़प्पा का उत्खनन किसने किया था? A John Marshall, B R D Banerjee, C Dayaram Sahni, D N R Rao. तो देख सकते हैं हड़प्पा का उत्खनन किसने किया था। देख सकते हैं चार ऑप्शन दिया हुआ है, फटाफट कमेंट करिए कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो चलिए पैंतीस नंबर प्रश्न देखेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं पैंतीस नंबर प्रश्न है, पैंतीस नंबर प्रश्न है कालीबंगा कहाँ स्थित है। देख सकते हैं कालीबंगा कहाँ स्थित है। ए है सिंध, बी है बंगाल, सी है उत्तर प्रदेश, डी है राजस्थान। कालीबंगा कहाँ स्थित है? फटाफट चार ऑप्शन है, देख सकते हैं फ्रेंड कालीबंगा कहाँ स्थित है। फटाफट आप लोग पैंतीस का आंसर कमेंट करिए, क्या होगा, कालीबंगा कहाँ स्थित है। तो चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि पाटलिपुत्र नगर की स्थापना किस नदी के संगम पर किया गया था। देख सकते हैं पाटलिपुत्र की स्थापना किस नदी के संगम पर किया गया था। ए है गंगा जमुना सरस्वती, सी बी है सोन फाल्गु गंगा और सी है पुनपुन गंडक फाल्गु और डी है गंगा सोन पुनपुन। तो देख सकते हैं चार ऑप्शन दिया गया है। छत्तीस का पाटलिपुत्र नगर की स्थापना किस नदी के संगम पर की गई थी, छत्तीस का फटाफट कमेंट करिए। चलिए सैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि भारतीय इतिहास का कौन सा काल को स्वर्ण काल के नाम से जाना जाता है। भारतीय इतिहास के कौन सा काल को स्वर्ण काल के नाम से जाना जाता है? ए मौर्य काल, बी गुप्त काल, सी मुगल काल, डी अंग्रेजों का काल। तो देख सकते हैं चार गो ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है, आप लोग फटाफट कमेंट करिए भारतीय इतिहास का कौन सा काल को स्वर्ण काल के नाम से जाना जाता है। तो सैंतीस का आंसर क्या होगा, फटाफट कमेंट करिए। तो चलिए अड़तीस नंबर प्रश्न देखेंगे, वेदों की संख्या कितनी है। देख सकते हैं वेदों की संख्या कितनी है, ए है चार, बी है पांच, सी है तीन, डी है आठ। तो देख सकते हैं वेदों की संख्या कितना है, देख सकते हैं फटाफट कमेंट करिए। तो वेदों की संख्या कितना है, देख सकते हैं अड़तीस का क्या हो जाएगा आंसर, चार ऑप्शन दिया हुआ है, तो फटाफट कमेंट करके आप लोग जरूर बताएं। चलिए उनचालीस नंबर प्रश्न है, मौर्य साम्राज्य का प्रथम शासक कौन था। तो देख सकते हैं मौर्य साम्राज्य का प्रथम शासक कौन था। तो देख सकते हैं ए है बिंदुसार, बी है चंद्रगुप्त मौर्य, सी है अशोक, डी है महेंद्र। मौर्य वंश का प्रथम शासक कौन था? देख सकते हैं यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, आप लोग फटाफट कमेंट करिए। बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आपको सौ objective यहाँ पे करवा रहा है फ्रेंड, टेस्ट प्रैक्टिस सेट के अनुसार आप लोग देख सकते हैं सौ में सौ का आंसर दीजिए, क्योंकि देख सकते हैं कल यही सब प्रश्न आने वाला है। तो चलिए उनचालीस का फटाफट कमेंट करिए। चलिए यहाँ पे चालीस नंबर प्रश्न है, कि द्रौपदी किनकी पत्नी थी? देख सकते हैं द्रौपदी किनकी पत्नी थी, तो ये हो जाएगा भीष्म, बी हो जाएगा युधिष्ठिर, सी हो जाएगा अर्जुन, डी हो जाएगा इनमें से सभी। तो द्रौपदी किनकी पत्नी थी? देख सकते हैं यहाँ पे चार ऑप्शन है, चालीस का आंसर क्या होगा फ्रेंड? फटाफट कमेंट करिए, चालीस का आंसर क्या होगा। चलिए यहाँ पे इकतालीस नंबर प्रश्न है, शेर ए पंजाब के नाम से किसे जाना जाता है? शेर ए पंजाब के नाम से किसे जाना जाता है? A Bhagat Singh, B Chandrashekhar Azad, C सबदुन, देख सकते हैं सफुद्दीन किचलू और डी लाला लाजपत राय। तो शेर ए पंजाब के नाम से किसे जाना जाता है? इकतालीस का फटाफट देख सकते हैं चार ऑप्शन दिया गया है, आप लोग कमेंट करके हमें जरूर बताएं। तो चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने उन्नीस सौ उनचालीस में किस पार्टी का गठन किया था? नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने उन्नीस सौ उनचालीस में किस पार्टी का गठन किया था? देख सकते हैं बयालीस का क्या होगा? ए है स्वतंत्रता पार्टी, बी है आजाद हिंद फौज, सी है क्रांतिकारी मोर्चा और डी है फॉरवर्ड ब्लॉक। तो देख सकते हैं बयालीस का क्या हो जाएगा? तो देख सकते हैं फ्रेंड बयालीस का जो आंसर हो जाएगा वह क्या होगा? फटाफट आप लोग कमेंट करके हमें बताएं। देख सकते हैं चार ऑप्शन है, बयालीस का आंसर क्या होगा? तो चलिए यहाँ पे देख सकते हैं तैंतालीस नंबर क्वेश्चन है कि चौदह नवंबर किसका जन्म दिवस है? चौदह नवंबर को किसका जन्म दिवस है? A Mahatma Gandhi, B Bal Gangadhar Tilak, C Jawaharlal Nehru, D Lal Bahadur Shastri. चौदह नवंबर को किसका जन्मदिन है? देख सकते हैं तैंतालीस का आप लोग फटाफट कमेंट करके बताइए कि देख सकते हैं चौदह नवंबर को किसका जन्म दिवस है। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं चौवालीस नंबर प्रश्न है कि कैबिनेट मिशन भारत कब आया था? तो देख सकते हैं कैबिनेट मिशन भारत कब आया था? ए 1940, बी 1942, सी 1944, डी 1946। तो देख सकते हैं चौवालीस का हो जाएगा कैबिनेट मिशन भारत कब आया था। चार ऑप्शन दिया हुआ है फ्रेंड, फटाफट कमेंट करिए चौवालीस का आंसर क्या होगा। चलिए पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? तो देख सकते हैं मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? ए अठारह सौ पचासी, बी उन्नीस सौ छः, सी उन्नीस सौ पंद्रह, डी उन्नीस सौ उन्नीस। तो मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? देख सकते हैं चार ऑप्शन दिया गया है, फटाफट कमेंट करिए। पैंतालीस का आंसर क्या होगा, फटाफट आप लोग कमेंट करिए। छियालीस नंबर प्रश्न है, बंगाल विभाजन कब हुआ था? देख सकते हैं बंगाल विभाजन कब हुआ था? ए 1905, बी 1906, सी 1911, डी 1914। बंगाल विभाजन कब हुआ था? तो चलिए देख सकते हैं चार ऑप्शन है फ्रेंड, छियालीस का क्या आंसर होगा फटाफट आप लोग कमेंट करके हमें जरूर बताएं कि छियालीस का आंसर क्या होगा। बंगाल विभाजन कब हुआ था? देख सकते हैं आप लोग फटाफट कमेंट करिए। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? देख सकते हैं जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? देख सकते हैं फ्रेंड ये गलत भी हो सकता है, आप लोग इस पर डिपेंड ना रहें, अपना खुद से आप लोग मार सकते हैं।
आप लोग खुद से आंसर दीजिएगा, ये टिक पर डिपेंड नहीं रहिएगा। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? A Mahatma Gandhi, B Bal Gangadhar Tilak, C Lal Bahadur Shastri, D Bhimrao Ambedkar. तो देख सकते हैं क्या होगा, चार ऑप्शन दिया गया है यहाँ पे, फटाफट कमेंट करिए। देख सकते हैं टिक पर आप लोग डिपेंड नहीं रहिएगा फ्रेंड। सैंतालीस का आप लोग फटाफट कमेंट करिए, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था। तो चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखते हैं। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रगान कौन सा है? भारत का राष्ट्रगान कौन सा है? ए वंदे मातरम, बी जनगण मन अधिनायक, सी सारे जहां से अच्छा, डी हिंद देश का प्यारा झंडा। देख सकते हैं चार ऑप्शन है। भारत का राष्ट्रगान कौन सा है? राष्ट्रगान कौन है? फटाफट आप लोग कमेंट करिए, अड़तालीस का आंसर क्या होगा। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर उनचास नंबर प्रश्न को देख लेते हैं। राजेंद्र प्रसाद का जन्म कहाँ हुआ था? देख सकते हैं राजेंद्र प्रसाद का जन्म कहाँ हुआ था? A Chhapra, B Siwan, C Jaradai, D Gopalganj. तो उनचास का क्या होगा? चार ऑप्शन दिया गया। राजेंद्र प्रसाद का जन्म कहाँ हुआ था? आप लोग फटाफट कमेंट करके बताइए कि राजेंद्र प्रसाद का जन्म कहाँ हुआ था। लेकिन राजेंद्र प्रसाद जी का जन्म बिहार में ही हुआ था। तो चलिए बिहार के कहाँ हुआ था आप लोग फटाफट कमेंट करिए। तो चलिए पचास नंबर प्रश्न को देखते हैं कि भारतीय संविधान कब लागू हुआ था। भारतीय संविधान कब लागू हुआ था? ए छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, बी बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास, सी बीस नवंबर उन्नीस सौ पचास, डी बीस जनवरी उन्नीस सौ उनचास। तो चलिए चार ऑप्शन दिया गया है आपके सामने, आप लोग फटाफट कमेंट करिए पचास का आंसर क्या हो जाएगा। देख सकते हैं भारत, भारत का संविधान कब लागू हुआ, पचास का आप लोग फटाफट कमेंट करिए। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, प्रथम बौद्ध संगति कहाँ हुई थी? देख सकते हैं प्रथम बौद्ध संगति कहाँ हुई थी? A Sarnath, B Bodhgaya, C Rajgir, D Varanasi. तो चार ऑप्शन है, देख सकते हैं प्रथम बौद्ध संगति कहाँ हुई थी। इक्यावन का आप लोग फटाफट कमेंट करके बताइए कि इक्यावन का आंसर क्या होगा, प्रथम बौद्ध संगति कहाँ हुई थी। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, श्वेतांबर और दिगंबर किस धर्म से संबंधित है? बावन नंबर प्रश्न है, श्वेतांबर और दिगंबर किस धर्म से है? ए बौद्ध धर्म, बी जैन धर्म, सी ब्राह्मण धर्म, डी ईसाई धर्म। तो देख सकते हैं बावन का क्या हो जाएगा, आप लोग फटाफट चार ऑप्शन है, आप लोग कमेंट करके बताइए कि श्वेतांबर और दिगंबर किस धर्म से संबंधित है। तो चलिए बावन का आंसर आप लोग बताइए। नेक्स्ट नंबर प्रश्न देखते हैं। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि सांची का स्तूप किस धर्म से संबंधित है? देख सकते हैं सांची का स्तूप किस धर्म से संबंधित है? ए बौद्ध धर्म, बी जैन धर्म, सी ब्राह्मण धर्म, डी सिख धर्म। तो देख सकते हैं तिरपन का क्या होगा, सांची का स्तूप किस धर्म से है? चार ऑप्शन दिया गया है, आप लोग आंसर को फटाफट कमेंट करिए कि तिरपन का आंसर क्या होगा। तो चलिए यहाँ पे चौवन नंबर प्रश्न को देखते हैं कि शेरशाह ने किस मुगल सम्राट को हराया था?
शेरशाह ने किस मुगल सम्राट को हराया था? ए बाबर को, बी हुमायूं को, सी अकबर को, डी जहांगीर को। तो देख सकते हैं शेरशाह ने किस मुगल सम्राट को हराया था। तो चौवन का क्या होगा, फटाफट आप लोग कमेंट करके बताइए कि चौवन का आंसर क्या होगा। शेरशाह ने किस मुगल सम्राट को हराया था। चलिए पचपन नंबर प्रश्न को देखेंगे। देख सकते हैं पचपन नंबर प्रश्न है, जहांगीर का शासनकाल क्या है? जहांगीर का शासनकाल क्या है? ए 1526 से 1530, बी 1530 से 1556 और सी 1556 से 1605 और सी 1605 से 1627। तो देख सकते हैं पचपन का क्या आंसर हो जाएगा। आप लोग फटाफट कमेंट करिए जहांगीर का शासनकाल क्या था, जहांगीर का शासनकाल क्या था। देख सकते हैं पचपन का आप लोग फटाफट कमेंट करिए। तो चलिए यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, सुलह ए कुल का शाब्दिक मतलब क्या होता है? सुलह ए कुल का शाब्दिक मतलब क्या होता है? ए शांति, बी धर्म, सी सार्वभौमिक शांति, डी विरासत। तो देख सकते हैं यहाँ पे चार ऑप्शन को दिया गया है। सुलह ए कुल का शाब्दिक मतलब क्या होता है, आप लोग खुद कमेंट करके बताइए हमें। छप्पन का क्या आंसर हो जाएगा, छप्पन का क्या हो जाएगा, आप लोग फटाफट कमेंट करिए। चलिए संतावन नंबर प्रश्न है कि पंद्रह सौ छप्पन में पानीपत की दूसरी लड़ाई में अकबर ने किसे हराया था? देख सकते हैं कि पंद्रह सौ छप्पन में जो पानीपत की दूसरी लड़ाई हुई थी अकबर ने किसको हराया था? ए चंगेज खान को, बी नादिर शाह को, डी हेमू को और देख सकते हैं सी हेमू को और डी बाजीराव को। तो देख सकते हैं इसका जो आंसर हो जाएगा क्या होगा, आप लोग चार ऑप्शन दिया गया है, आप लोग फटाफट संतावन का कमेंट करके हमें बताइए कि पंद्रह सौ छप्पन ने अकबर ने किसे हराया था। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, जीतल क्या था? बहुत बार पूछा गया प्रश्न है और काफी बार करवाया गया भी प्रश्न है। जीतल क्या था? ए शास्त्र, शस्त्र, बी बद, सी सिक्का, डी उपाधि। तो देख सकते हैं जीतल क्या था, आप लोग चार ऑप्शन दिया गया है। अंठावन का क्या हो जाएगा, जीतल क्या था, आप लोग फटाफट कमेंट करके हमें बताएं कि जीतल क्या था। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, उनसठ नंबर प्रश्न देखेंगे, ताजमहल का निर्माण किसने करवाया था? तो देख सकते हैं ताजमहल का निर्माण किसने करवाया था? तो ए बाबर, बी हुमा अकबर, सी जहांगीर, डी शाहजहां। तो देख सकते हैं ताजमहल का निर्माण किसने करवाया था। चार ऑप्शन दिया गया है फ्रेंड, फटाफट कमेंट करिए। देख सकते हैं ताजमहल का निर्माण किसने कराया है, आप लोग फटाफट कमेंट कर सकते हैं। उनसठ का आप लोग फटाफट आंसर बताइए। चलिए साठ नंबर प्रश्न है कि कुरुक्षेत्र का युद्ध किसने जीता? कुरुक्षेत्र का युद्ध किसने जीता था? ए पांडवों ने, बी कौरवों ने, सी संस्थान ने, बी डी मंगोल ने। तो देख सकते हैं कुरुक्षेत्र का युद्ध किसने जीता था। देख सकते हैं साठ का फटाफट कमेंट करिए, साठ का फटाफट आप लोग कमेंट करिए कुरुक्षेत्र का युद्ध किसने जीता था। चार ऑप्शन दिया गया है, देख सकते हैं कुल यहाँ पे साठ प्रश्नों का यहाँ पे टेस्ट हो चुका है। तो चलिए चालीस प्रश्न आओ बचा हुआ है, आप लोग फटाफट आंसर करते जाइए, बिल्कुल कल यही प्रश्न आने वाला है।
हम्पी नगर किस साम्राज्य से संबंधित है? हम्पी नगर किस साम्राज्य से संबंधित है? ए मौर्य साम्राज्य, बी गुप्त साम्राज्य, सी ब्राह्मणी साम्राज्य और डी विजयनगर। देख सकते हैं चार ऑप्शन दिया गया है। हम्पी किस साम्राज्य, हम्पी किस साम्राज्य से संबंधित है? चार ऑप्शन है, फटाफट कमेंट करिए आप लोग कि कौन सा आंसर सही होगा। तो चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। बासठ नंबर प्रश्न, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी? तो विजयनगर साम्राज्य की स्थापना ए तेरह सौ सैंतालीस, बी तेरह सौ पच्चीस, सी तेरह सौ अड़तालीस, डी तेरह सौ छत्तीस। तो देख सकते हैं विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी। फटाफट आप लोग कमेंट करिए बासठ का आंसर क्या होगा, बासठ का आंसर क्या होगा आप लोग फटाफट कमेंट कर सकते हैं। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि अमुक्त मल्यादा, देख सकते हैं अमुक्त मल्यादा किसने लिखा था? तिरसठ का क्या होगा? अमुक्त मल्यादा किसने लिखा था? A Harihar one, B Bukka one, C Devaraya one, D Krishna Devaraya. तो देख सकते हैं अमुक्त मल्यादा किसने लिखा था? तो तिरसठ का क्या हो जाएगा फ्रेंड, आप लोग फटाफट कमेंट करके हमें बताइए कि अमुक्त मल्यादा किसने लिखा था। आप लोग फटाफट हमें कमेंट करके जरूर बताएं। चलिए यहाँ पे चौंसठ नंबर प्रश्न है कि अयंगर व्यवस्था संबंधित थी। देख सकते हैं अयंगर व्यवस्था किससे संबंधित थी? ए मुगल साम्राज्य से, बी विजयनगर से, सी ब्राह्मणी साम्राज्य से, डी दिल्ली सल्तनत। देख सकते हैं सल्तनत से। तो देख सकते हैं अयंगर व्यवस्था किससे थी? चौंसठ का आप लोग फटाफट कमेंट करिए, अयंगर व्यवस्था किससे संबंधित थी? देख सकते हैं अयंगर व्यवस्था किससे संबंधित थी। चौंसठ का आप लोग फटाफट कमेंट करके हमें बताइए, क्योंकि देख सकते हैं चार ऑप्शन आपके सामने रखा गया है। चलिए देख सकते हैं पैंसठ नंबर क्वेश्चन है, अल बरूनी किसके साथ भारत आया था? अल बरूनी किसके साथ भारत आया था? ए तैमूर के साथ, बी मोहम्मद गोरी के साथ, डी सी गजनी के साथ, डी मोहम्मद बिन कासिम के साथ। देख सकते हैं अलबरूनी किसके साथ भारत आया था? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, तैमूर, मोहम्मद गौरी, गजनी और मोहम्मद बिन कासिम। तो फटाफट आप लोग पैंसठ का आंसर कमेंट करिए, अलबरूनी किसके साथ भारत आया था। चलिए छियासठ नंबर प्रश्न है कि चौथी बौद्ध प्रसिद्ध किस शासक के शासनकाल में हुई थी? चौथी बौद्ध प्रसिद्ध किस शासन के शासनकाल में हुई थी? A Ashoka, B Kalashoka, C Ajatashatru, D Kanishka. तो चौथी बौद्ध संगति किसके शासनकाल में हुआ था? यहाँ पे चार ऑप्शन आपको दिया गया है, देख सकते हैं। छियासठ का आप लोग फटाफट कमेंट करके आप लोग बताइए कि चौथी बौद्ध प्रसिद्ध किस शासनकाल में हुआ था। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं सड़सठ नंबर क्वेश्चन है कि बंगाल में भक्ति आंदोलन का प्रसार किस संत ने किया था? देख सकते हैं बंगाल में भक्ति आंदोलन का प्रसार किस संत ने किया था? A Ramanand, B Kabir, C Chaitanya, D Guru Nanak. तो देख सकते हैं बंगाल में भक्ति आंदोलन का प्रसार किस संत ने किया था? सड़सठ का आप लोग फटाफट कमेंट करिए। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, आपके लिए चार ऑप्शन दिया गया है, आप लोग फटाफट कमेंट करिए कि बंगाल में भक्ति आंदोलन का प्रचार प्रसार किस संत ने किया था। तो चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि तालाबंडी, तालाबंडी किसका जन्म स्थान है? तालाबंडी है जो किसका जन्म स्थान है? A Kabir, B Nanak, C Raidas, D Meera. तो देख सकते हैं तलावंडी किसका जन्म स्थान है, आप लोग फटाफट कमेंट करके हमें बताइए। अड़सठ का तलावंडी किसका जन्म स्थान है? देख सकते हैं अड़सठ का, आप लोग फटाफट कमेंट करिए। चलिए उनहत्तर नंबर प्रश्न देखेंगे, बीजक में किसका उपदेश संग्रहित है? बीजक में किसका उपदेश संग्रहित है? ए कबीर को, देख सकते हैं यहाँ पे हो जाएगा। देख सकते हैं बीजक में किसका उपदेश संग्रहित है? तो उनहत्तर का क्या होगा? ए कबीर का, बी गुरु नानक का, सी चैतन्य का, डी रामानंद का। तो देख सकते हैं बीजक में किसका उपदेश संग्रहित है, चार ऑप्शन दिया गया है यहाँ पे, आप लोग फटाफट कमेंट करिए कि 69 का आंसर क्या होगा। देख सकते हैं बीजक में किसका उपदेश संग्रहित है, तो फटाफट आप लोग कमेंट में इसका जवाब जरूर दें। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं सत्तर नंबर, कैप्टन हॉकिंस किस मुगल शासक के दरबार में आया था? देख सकते हैं कैप्टन हॉकिंस किस मुगल शासक के दरबार में आया था? A Akbar, B Jahangir, C Aurangzeb, D Shahjahan. देख सकते हैं चार ऑप्शन है, कैप्टन हॉकिंस किस मुगल शासक के दरबार में आया था? आप लोग फटाफट कमेंट करके हमें बताएं कि देख सकते हैं कैप्टन हॉकिंस किस मुगल शासक के दरबार में आया था। तो चलिए सत्तर का आंसर क्या होगा, आप लोग फटाफट कमेंट करिए। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड इकहत्तर नंबर प्रश्न, तीस प्रश्न आओ है फ्रेंड, तीस प्रश्न का आप लोग और आंसर दे दीजिए। बिल्कुल आपको सौ प्रश्न का यहाँ पे टेस्ट ले रहे हैं। तो देख सकते हैं सलीम चिश्ती का दरगाह कहाँ स्थित है? तो सलीम चिश्ती का दरगाह स्थित है A Ajmer, B sorry A Agra, B Ajmer, C Vijayanagar, D Delhi. तो देख सकते हैं सलीम चिश्ती का दरगाह कहाँ स्थित है, आप लोग फटाफट कमेंट करिए कि इकहत्तर का आंसर क्या होगा, सलीम चिश्ती का दरगाह कहाँ स्थित है। चलिए यहाँ पे बहत्तर नंबर प्रश्न देखेंगे। देख सकते हैं बहत्तर नंबर प्रश्न है कि भक्ति आंदोलन का उत्तर भारत में आरंभ किसने किया? भक्ति आंदोलन को उत्तर भारत में आरंभ किसने किया था? A Ramanand, B Kabir, C Chaitanya, D Nanak. तो भक्ति आंदोलन का उत्तर भारत में आरंभ किसने किया था? आप लोग फटाफट कमेंट करिए। बहत्तर का आंसर क्या होगा? देख सकते हैं बहत्तर का आंसर क्या होगा, आप लोग फटाफट कमेंट करिए। चलिए तिहत्तर नंबर प्रश्न है कि संत कबीर का जन्म कहाँ हुआ था? देख सकते हैं संत कबीर का जन्म कहाँ हुआ था। तिहत्तर नंबर प्रश्न है संत कबीर का जन्म कहाँ हुआ था? A Delhi, B Varanasi, C Mathura, D Hyderabad. तो देख सकते हैं तिहत्तर का क्या हो जाएगा आंसर, आप लोग फटाफट कमेंट करके बताइए कि तिहत्तर का आंसर क्या होगा। तो चलिए देख सकते हैं तिहत्तर का आंसर क्या होगा, आप लोग फटाफट कमेंट करिए। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है भारत आने वाले पहले यूरोपियन कौन थे? देख सकते हैं चौहत्तर का क्या आंसर हो जाएगा, भारत आने वाले पहले यूरोपियन कौन थे? तो देख सकते हैं भारत आने वाले जो पहला यूरोपियन कौन थे? ए अंग्रेज, बी फ्रांसीसी, सी पुर्तगाली, डी डच। तो देख सकते हैं चार ऑप्शन है, इसमें से आपको बताना है कि 74 का आंसर क्या होगा। 74 का आंसर क्या होगा, भारत आने वाले प्रथम यूरोपियन कौन थे?
नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, पलासी की लड़ाई कब हुई थी? देख सकते हैं पचहत्तर का पलासी की लड़ाई कब हुई थी? ए सोलह सौ में, बी सत्रह सौ में, सी सत्रह सौ सत्तावन, डी सत्रह सौ चौंसठ। पलासी की लड़ाई कब हुई थी? देख सकते हैं पचहत्तर का आंसर क्या हो जाएगा? आप लोग फटाफट कमेंट करिए कि पलासी की लड़ाई कब हुई थी। तो देख सकते हैं पचहत्तर का आंसर क्या हो जाएगा, आप लोग फटाफट कमेंट करिए। चलिए सेवेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि अस्थायी बंदोबस्त किसने लागू किया था? देख सकते हैं अस्थायी बंदोबस्त किसने लागू किया था? A Cornwallis, B Dufferin, C Harry Tuggers, D Auckland. तो देख सकते हैं अस्थायी बंदोबस्त किसने लागू किया था, आप लोग फटाफट कमेंट करके बताइए। सेवेंटी सिक्स का आंसर क्या हो जाएगा, आप लोग फटाफट कमेंट करिए। अस्थायी बंदोबस्त किसने लागू किया था, फटाफट कमेंट करिए। सतहत्तर नंबर प्रश्न है कि रानी लक्ष्मीबाई कहाँ की रानी थी? सतहत्तर का होगा रानी लक्ष्मीबाई कहाँ की रानी थी? ए अवध की, बी लखनऊ की, सी झांसी की, डी मेरठ की। तो देख सकते हैं रानी लक्ष्मीबाई कहाँ की रानी थी, आप लोग फटाफट कमेंट करिए। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, सतहत्तर का क्या आंसर हो जाएगा, रानी लक्ष्मीबाई कहाँ की रानी थी। चलिए यहाँ पे अठहत्तर नंबर प्रश्न है, वीर कुंवर सिंह कहाँ का रहने वाले थे? देख सकते हैं वीर कुंवर सिंह जी कहाँ के रहने वाले थे? A Kanpur, B Jabalpur, C Jagdishpur, D Jhansi. Veer Kunwar Singh कहाँ के रहने वाले थे? देख सकते हैं यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, आप लोग फटाफट कमेंट करिए कि वीर कुंवर सिंह जी कहाँ के रहने वाले थे। तो अठहत्तर का आंसर क्या होगा, फटाफट आप लोग जवाब दीजिए। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं उन्यासी का कि महात्मा गांधी के द्वारा शुरू किया गया पहला जन आंदोलन कौन था? महात्मा गांधी के द्वारा शुरू किया गया पहला जन आंदोलन कौन था? ए नील आंदोलन, बी असहयोग आंदोलन, सी भारत छोड़ो आंदोलन, डी नमक आंदोलन। तो देख सकते हैं महात्मा गांधी के द्वारा शुरू किया गया पहला जन आंदोलन कौन सा था? देख सकते हैं उन्यासी का क्या हो जाएगा, आप लोग फटाफट कमेंट करके हमें जवाब दें कि उन्यासी का आंसर क्या होगा। चलिए यहाँ पे 80 नंबर प्रश्न की बात की जाए, 80 नंबर क्वेश्चन है कि 1916 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? तो 1916 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? A Rashbehari Bose, B Ambika Charan Majumdar, C Bhupendra Nath Bose, इनमें से कोई नहीं। तो देख सकते हैं 80 का क्या हो जाएगा, आप लोग फटाफट कमेंट करिए 80 का क्या होगा। 1916 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? चलिए यहाँ पे इक्यासी नंबर प्रश्न की बात की जाए, यहाँ पे विक्टोरिया ट्रामिल्स की स्थापत्य शैली का उदाहरण है। विक्टोरिया ट्रामिल्स हैं जो स्थापत्य शैली के उदाहरण है। ए देख सकते हैं नवग्रंथिक, बी हो जाएगा इंडो सार इंडो सारा सैनिक, और सी हो जाएगा नवशास्त्रिक नवशास्त्रीय, और डी हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। तो चलिए फटाफट कमेंट करिए। देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, आप लोग फटाफट कमेंट करिए कि देख सकते हैं विक्टोरिया ट्रामिल्स ट्रामिनस की स्थापत्य शैली का उदाहरण है। देख सकते हैं चार ऑप्शन यहाँ पे है, आप लोग इक्यासी का फटाफट जवाब दीजिए कमेंट में। तो चलिए यहाँ पे बेरासी नंबर क्वेश्चन है गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ? गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ? ए 1910, बी 1911, सी 1912, डी 1913। गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ? बेरासी का आप लोग फटाफट कमेंट करिए कि गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कहाँ हुआ था। तो चलिए बेरासी का आप लोग फटाफट कमेंट करिए। देख सकते हैं चार ऑप्शन दिया गया है, आप लोग फटाफट जवाब दीजिए। चलिए तिरासी नंबर क्वेश्चन है कि भारत में रेलवे की शुरुआत कब हुई थी? तो भारत में रेलवे की शुरुआत कब हुई थी? ए सत्रह सौ तिरपन, बी अठारह सौ तिरपन, सी सत्रह अठारह सौ पचासी और डी उन्नीस सौ तिरपन। तो भारत में रेलवे की शुरुआत कब हुई थी? यहाँ पे चार ऑप्शन है, देख सकते हैं भारत में रेलवे की शुरुआत कब हुई थी। यहाँ पे चार ऑप्शन है, आप लोग फटाफट कमेंट करिए, फटाफट कमेंट करिए कि भारत में रेलवे की शुरुआत कब हुई थी। तिरासी का आंसर क्या होगा, आप लोग कमेंट में जरूर जवाब दें। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारतवर्ष भारतवर्ष कब लौटे? महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारतवर्ष कब लौटे? ए 1910, बी 1912, सी 1915, डी 1923। तो महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे थे? चौरासी का आप लोग फटाफट कमेंट करिए कि महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत वापस कब लौटे थे। चलिए पचासी नंबर प्रश्न है, सविनय अवज्ञा आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था? देख सकते हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था? ए 1920, बी 1923, सी 1930, डी 1933। देख सकते हैं यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन कब प्रारंभ किया गया। पचासी का आप लोग फटाफट कमेंट करिए कि सविनय अवज्ञा आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था। चलिए फटाफट कमेंट करिए आप लोग पचासी का कि आंसर क्या होगा, सविनय अवज्ञा आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे? देख सकते हैं गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे? A Madan Mohan Malviya, B Gopal Krishna Gokhale, C Lala Lala Lajpat Rai और डी पंडित द्वारिका प्रसाद मिश्र। तो गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे? देख सकते हैं चार ऑप्शन दिया गया है। छियासी का क्या होगा, आप लोग फटाफट कमेंट करके हमें बताएं कि गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे। चलिए सतासी नंबर प्रश्न है कि दांडी मार्च किस आंदोलन, दांडी मार्च से किस आंदोलन की शुरुआत हुई थी? दांडी मार्च से किस आंदोलन की शुरुआत हुई थी? ए स्वदेशी, बी सविनय अवज्ञा, सी असहयोग, डी भारत छोड़ो। तो चार ऑप्शन दिया गया है। दांडी मार्च से किस आंदोलन की आरंभ किया गया था? तो दांडी मार्च से किस आंदोलन का आरंभ किया गया था? सतासी का आप लोग फटाफट कमेंट में जवाब दें कि दांडी मार्च से किस आंदोलन की शुरुआत हुई थी। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, बिहार में चंपारण सत्याग्रह कब शुरू हुआ? अठासी का क्या होगा? बिहार में चंपारण सत्याग्रह कब शुरू हुआ? ए 1905, बी 1912, सी 1917, डी 1925। तो देख सकते हैं बिहार में चंपारण सत्याग्रह का शुरुआत कब किया गया था। देख सकते हैं आप लोग चार ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे फटाफट कमेंट करिए। तो चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखते हैं। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? ए 1928, बी 1931, सी 1935, डी उन्नीस सौ अड़तीस। तो देख सकते हैं गांधी इरविन समझौता हुआ था कब? चार ऑप्शन दिया गया है, आप लोग फटाफट कमेंट करिए कि कौन सा आंसर सही होगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, साइमन कमीशन भारत कब आया था? नब्बे का क्या होगा? साइमन कमीशन भारत कब आया था? ए 1920, बी 1924, सी 1928, डी 1932। नब्बे का क्या होगा? साइमन कमीशन भारत कब आया था? फटाफट कमेंट करिए, फटाफट कमेंट करिए कि साइमन कमीशन भारत कब आया था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, गंगा पुत्र किसे कहा जाता था? देख सकते हैं गंगा पुत्र किसे कहा जाता है? A Arjun, B Vidur, C Bhishma, D Pandu. तो देख सकते हैं गंगा पुत्र किसे कहा जाता है, आप लोग फटाफट कमेंट करिए। देख सकते हैं चार ऑप्शन है, यहाँ पे चार ऑप्शन है, गंगा पुत्र किसे कहा जाता है। इक्यानवे का क्या आंसर होगा? फटाफट कमेंट करिए। बानवे का देख सकते हैं, महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? A Lumbini, B Bodhgaya, C Sarnath, D Kushinagar. तो महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? फटाफट आप लोग कमेंट करिए। बानवे का क्या आंसर हो जाएगा? बानवे का क्या आंसर हो जाएगा? तो चलिए तिरानवे नंबर प्रश्न है, देख सकते हैं स्तूप संबंधित है। तिरानवे का स्तूप संबंधित है, ए जैन धर्म, बी बौद्ध धर्म, सी हिंदू धर्म, डी सिख धर्म। स्तूप का संबंध किससे है? आप लोग फटाफट कमेंट करके बताइए कि स्तूप का संबंध किससे है। तिरानवे का क्या आंसर हो जाएगा? आप लोग फटाफट कमेंट करिए। तो चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? देख सकते हैं महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो ये लुम्बिनी नेपाल, बी देख सकते हैं पावा, सी बैकुंठ ग्राम वैशाली और डी सारनाथ। तो चलिए चौरानवे का क्या आंसर हो जाएगा? महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो फटाफट कमेंट करिए कि महावीर का जन्म कहाँ हुआ था। तो फटाफट आप लोग कमेंट करिए। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, अकबर का वित्त मंत्री कौन था? अकबर का वित्त मंत्री कौन था? A Birbal, C Man Singh, D Todarmal, C Abul Fazl. Akbar का वित्त मंत्री कौन था? तो चलिए चार ऑप्शन दिया गया है। अकबर का वित्त मंत्री कौन था? फटाफट आप लोग कमेंट करिए कि अकबर का वित्त मंत्री कौन था। चलिए पंचानवे का क्या आंसर हो जाएगा? फटाफट कमेंट करिए। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, अकबरनामा की रचना किसने की? देख सकते हैं छियानवे नंबर प्रश्न है, अकबरनामा की रचना किसने की? A Amir Khusro, B Al Biruni, C Ibn Battuta, D Abul Fazl. तो देख सकते हैं अकबरनामा की रचना किसने की थी? छियानवे का आप लोग फटाफट कमेंट करिए कि अकबरनामा के रचनाकार किसने किया था। तो चलिए छियानवे का क्या होगा, आप लोग फटाफट कमेंट करिए। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, संतानवे नंबर प्रश्न है कि दिल्ली से दौलताबाद किस शासक ने अपनी राजधानी को परिवर्तित की थी? दिल्ली से दौलताबाद कौन सा शासक ने अपनी राजधानी को परिवर्तित किया था? A Balban, C Muhammad bin Tughlaq, D Al Biruni, देख सकते हैं अलाउद्दीन खिलजी और डी अकबर। तो देख सकते हैं यहाँ पे दिल्ली से दौलताबाद किस शासक ने अपनी राजधानी को परिवर्तित की थी। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, आप लोग फटाफट कमेंट करके हमें बताइए कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो संतानवे का आंसर आप लोग फटाफट कमेंट करिए।
चलिए अंठानवे नंबर प्रश्न है कि ताजमहल किस नदी के किनारे स्थित है? देख सकते हैं ताजमहल किस नदी के किनारे स्थित है? ए सोन नदी, बी यमुना नदी, सी गोमती नदी, डी गंगा नदी। तो देख सकते हैं ताजमहल किस नदी के किनारे स्थित है। आप लोग फटाफट कमेंट करिए। अंठानवे का आंसर क्या होगा? आप लोग फटाफट कमेंट करिए ताजमहल किस नदी के किनारे स्थित है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौन था? देख सकते हैं भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौन था? तो भारत का अंतिम मुगल सम्राट A Shahjahan, B Aurangzeb, C Mohammad Shah, D Bahadur Shah Zafar. तो देख सकते हैं भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौन था? आप लोग निन्यानवे का फटाफट कमेंट करिए कि भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौन था। चलिए सौ नंबर प्रश्न देखेंगे कि भारत का, भारत में मुगल वंश का संस्थापक कौन था? देख सकते हैं भारत में मुगल वंश का संस्थापक कौन था? A Babur, C B Humayun, C Akbar, D Jahangir. तो देख सकते हैं भारत में मुगल वंश का संस्थापक कौन था? आप लोग फटाफट कमेंट करिए। देख सकते हैं फ्रेंड बिल्कुल आपको सौ प्रश्न का टेस्ट ले लिए हैं। अगर आप इसका आंसर चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक और वीडियो है फ्रेंड, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक और वीडियो है, उसमें आपको ये सौ प्रश्न का आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। आप लोग वहां से देखकर इसका आप लोग सॉल्यूशन कर सकते हैं। तो चलिए आई होप आपको कैसा लगा, तो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दे, चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।